Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज हम क्या लाए हैं? आज है हम लेकर आए हैं आपकी क्लास क्लास 10th के हिंदी Course B की बुक है स्पर्श दो। स्पर्श भाग दो का पाठ है चार मनुष्यता। इस चैप्टर का हम quick revision, complete chapter revision लेकर आए हैं। एक बार में हम इस पूरे चैप्टर को आपको समझाएंगे और साथ ही कुछ क्वेश्चन आंसर्स को भी सॉल्व करेंगे। तो इस चैप्टर की हम पूरी डिटेल एक्सप्लेनेशन, इनकी व्याख्याएं हम पूरी तरीके से देख चुके हैं। लाइन बाय लाइन अर्थ भी हमने समझा है और इसकी व्याख्या भी कर चुके हैं। वो पहले ही हमारे चैनल पे अपलोडेड है, तो उन्हें जाके आप ज़रूर एक बार देख लीजिएगा। और ये जो वीडियो है ये है आपके क्विक रिवीजन के लिए कि आप एक बार में फटफट चीज़ों को समझ जाएं। चलिए देखते हैं इस पार्ट को। सबसे पहले हम कविता को पढ़ेंगे। जो कविता हमारे सामने रखी गई थी उस कविता को हम पहले पढ़ेंगे, फिर इसके सार को समझेंगे। तो ये जो कविता है ये आठ छंदों में हमारे सामने रखी गई है, तो एक एक करके पढ़ते हैं। क्या दिया है? कविता लिखी है हमारे सामने मैथिली शरण गुप्त जी ने। बहुत ही अच्छी कविता है, ध्यान से देखिएगा। विचार लो कि मृत्यु हो न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यो मरो कि याद जो करे सभी। हुई ना यो सुमृत्यु जो व्यथा मरे व्यथा जिए, मरा नहीं वही कि जो जिया न आप के लिए। वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। वही उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती। उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति कूजती, तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। अखंड आत्म भाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। श्रुतार्थ रंत देव ने दिया करस्थ थाल भी, तथा दधीचि ने दिया परार्थ अस्थि जाल भी। उन्हीं से क्षितिज ने स्वमांस दान भी किया, सहर्ष वीर कर्ण ने शरीर चर्म भी दिया। अनित्य देह के लिए अनादि जीव क्या डरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। सहानुभूति चाहिए महाविभूति है वही यही, वशीकृता सदैव है बनी हुई स्वयं मही। विरुद्धवाद बुद्ध का दया प्रवाह में बहा, विनीत लोक वर्ग क्या ना सामने झुका रहा। आहा वही उदार है परोपकार जो करे, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। रहो न भूल के कभी मदांत तुच्छ विद्ध में, सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में। दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं, अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो करे, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे।
अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े, समक्ष ही सर्वभाव जो बढ़ा रहे बड़े बड़े। परस्पर परस्पर स्वावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी, अभी अमर्त अंक में अपंक हो चढ़ो सभी। रहो न यो कि एक से न काम और सा और का सरे, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। मनुष्य मात्र बंधु है, यही बड़ा विवेक है। पुराण पुरुष स्वयंभू पिता प्रसिद्ध एक है, फलानुसार कर्म के अवश्य भाव भेद है। परंतु अतैक के प्रमा, प्रमाणभूत वेद हैं, अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यथा हरे। वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। चलो अभीष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, विपत्ति विघ्न में जो पड़े उन्हें ढकेलते हुए। घटे न हे, हेल मेल हाँ बढ़े न भिन्नता कभी, अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी। तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तेरे, ए वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। तो मैथिली शरण गुप्त जी ने ये बहुत अच्छी कविता लिखी थी, मुझे तो पढ़ने में ही बड़ा मजा आ रहा था। I hope आप लोगों को भी काफी मजा आएगा, एक बार आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ के जरूर देखिएगा। अब छंद बाय छंद इसको हम एक्सप्लेन करेंगे कि इसमें था क्या। तो ये आठ छंदों में आपके विभक्त कविता है। तो पहले छंद से हम शुरू करेंगे। इस कविता में कवि मनुष्यता का सही अर्थ समझाने का प्रयास कर रहे हैं। कहने का मतलब है हम मनुष्य बनकर पृथ्वी पर जन्मे हैं, तो हमारा क्या कार्य है, हमें मनुष्यता दिखानी है। बहुत से लोगों ने बहुत सारे काम किए हैं, जिसमें आप अभी आपने नाम भी देखा, रंतिदेव हैं, कर्ण हैं, आपके दधीची हैं। तो बहुत सारे लोगों के नाम भी हमने इसमें पढ़े कि उन्होंने कितने परोपकार करने के लिए अपने कभी भी जो है अपनी चिंता नहीं करी, अपने प्राण तक त्याग दिए। तो मनुष्यता वही कि हम दूसरों के लिए काम आए। हम यहाँ मनुष्य बनकर जन्म हमने लिया है तो वो हम यहाँ पर समझेंगे। पहले भाग में कवि कहता है, पहला भाग मतलब पहला छंद, मृत्यु से नहीं डरना चाहिए क्योंकि मृत्यु तो निश्चित है, पर हमें ऐसा कुछ करना चाहिए कि लोग हमें मृत्यु के बाद भी याद रखें। असली मनुष्य वही है जो दूसरों के लिए जीना व मरना सीख ले। हम मनुष्य हैं, ठीक है, अब भाई जन्म लिया है तो मरेंगे तो जरूर ही। अगर हम मरने से डर रहे हैं तो फिर क्या फायदा, मौत तो एक दिन आनी ही आनी है, सभी को पता है, कोई अमर नहीं है और ये सच है। तो इसलिए हमें मृत्यु से नहीं डरना चाहिए। हमें कोशिश क्या करनी चाहिए कि मरने के बाद भी लोग हमें याद करें। हमें ऐसे कर्म करने चाहिए, हमें ऐसे कार्य करने चाहिए कि जब हम मृत्यु भी प्राप्त कर लें मगर लोग हमें हमेशा याद करते रहें। दूसरा भाग यानी दूसरा छंद में है, कवि कहता है कि हमें उदार बनना चाहिए क्योंकि उदार मनुष्यों का हर जगह गुणगान होता है। मनुष्य वही कहलाता है जो दूसरों की चिंता करे। उदार का कहने का तात्पर्य यहां पर क्या है, हमें दूसरों की फिक्र करनी है, हम हमारी फिक्र करने के लिए प्रभु हैं। जाहिर सी बात, हम अपनी फिक्र बाद में करें, पहले हम दूसरों की अगर फिक्र कर लें, हम उदारता दिखा लें, दूसरों की मदद करें, कहीं कोई तकलीफ में है उसकी अगर मदद मदद करते हैं तो जान लीजिए कि हमारी मनुष्यता, जो मनुष्य का हमने जन्म लिया है मनुष्य योनि में, वो सफल है। तीसरे छंद में आते, तीसरे भाग में कवि कहता है कि पुराणों में उन लोगों के बहुत उदाहरण हैं जिन्हें उनकी त्याग भाव के लिए आज भी याद किया जाता है। सच्चा मनुष्य वही है जो त्याग भाव जान ले। तो पुराण, अगर हम अपने ग्रंथों पुराणों को पढ़ेंगे पढ़ेंगे तो ऐसे बहुत से लोगों को जानेंगे। रंतिदेव ने अपने शरीर के मांस को भूखे बाज को खिला दिया था सिर्फ एक प्राणी की जान बचाने के लिए, कि वो बाज भूखा था तो वो उस निर्जीव प्राणी को जो है, निराह प्राणी को खाने के लिए पड़ा हुआ था, तो उन्होंने अपने शरीर का एक टुकड़ा निकाल कर उस बाज को दे दिया कि जाओ तुम खाओ जाके, मगर इस प्राणी को छोड़ दो। उसी तरीके से जो है दधीची ने जो है देवताओं की जय प्राप्त करे उसके लिए एक बहुत अच्छा अस्त्र बनाना था, तो उन्होंने अपने शरीर को त्याग दिया और अप, उनके शरीर की अस्थियों से जो अस्थियां यानी कि उनकी जो हड्डियां थी ये उनसे जो है अस्त्र तैयार हुआ, तब देवताओं ने युद्ध करके अपने शासन को वापस लिया था असुरों से। उसी तरीके से कर्ण ने दूसरों को अपने चर्म में उनके शरीर के जो मांस होता है उससे उनका जो है कवच चिपका हुआ था। किसी ने उनसे दान के रूप में मांगा, उन्होंने अपनी पूरी खाल सहित, क्योंकि भाई वो चिपका हुआ था तो ऐसे निकल नहीं सकता था उनके ऊपर का कवच, तो उन्होंने वो पूरा कवच अपने खाल से नोच के मतलब बहुत तकलीफ के साथ निकाल के वो दान में दे दिया था। तो यहाँ पर हमारे पुराणों को अगर हम पढ़ने चलेंगे तो ऐसे बहुत से लोगों की हम जानकारी प्राप्त करेंगे। चौथे भाग में कवि कहता है मनुष्यों के मन में दया और करुणा का भाव होना चाहिए। मनुष्य वही कहलाता है जो दूसरों के लिए मरता है और दूसरों के लिए जीता है। हम आए हैं, हम अगर दया नहीं रखेंगे, हम अगर क्रूरता दिखाएंगे दूसरे प्राणियों पे, तो हम में और उनमें फर्क क्या रह गया। जानवर को आप देखते हैं वो खुद ही अपना खाने का इंतजाम करता है, दूसरों को मारता है, खा लेता है, दूसरों की चिंता कभी नहीं करता आपने। आप अगर जानवरों में ये चीज देखेंगे, लेकिन मनुष्य की योनि हमें क्यों प्राप्त हुई है? आ, इसलिए प्राप्त हुई है कि हम दूसरों की भी फिक्र करें, हम दूसरों का भी भला चाहें, तभी हमारा जीवन सफल है। पांचवें भाग में कवि कहना चाहते हैं कि यहाँ कोई अनाथ नहीं है, क्योंकि हम सब उस एक ईश्वर की संतान हैं। हमें भेदभाव से ऊपर उठकर सोचना चाहिए। हमें यहाँ पर पृथ्वी पर लाने वाले हमारे जन्म के जो सार्थक हैं वो हैं प्रभु। तो ईश्वर ने हमको यहाँ पर लाकर रखा है, तो हम सभी के ईश्वर एक हुए। हम जो भेदभाव, धर्म, जाति भेद जो सब करते रहते हैं ना, इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हम सबको बनाने वाले ईश्वर एक ही हैं। तो हमें अपनी चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हमारी चिंता करने वाले कौन हैं? खुद प्रभु है।
छठे भाग यानी कि इसके जो छठा छंद है उसमें क्या कहते हैं, कवि कहना चाहते हैं हमें दयालु बनना चाहिए, क्योंकि दयालु और परोपकारी मनुष्यों का देवता भी स्वागत करते हैं, अतः हमें दूसरों का परोपकार व कल्याण करना चाहिए। तो अब यहाँ पर क्या बताया कि हम दूसरों का परोपकार करें, दूसरों का कल्याण करें, तो ऐसे मनुष्यों को ईश्वर जो है, ईश्वर का आशीर्वाद सबसे पहले प्राप्त होता है। तो यहाँ पर अगर आप अपने आप को ईश्वर के करीब करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि ईश्वर का हाथ हम पर हमेशा बना रहे, तो सबसे पहले अपने से पहले दूसरों का सोचना शुरू करिए। फिर है सातवें भाग में कवि कहता है कि मनुष्य के बाहरी कर्म अलग-अलग हों, परंतु हमारे वेद साक्षी हैं कि सभी की आत्मा एक है। हम सब एक ही मनुष्य ईश्वर की संतान हैं, अतः सभी मनुष्य भाई बंधु हैं और मनुष्य वही है जो दुख में दूसरों के काम आए। तो कहने का मतलब है हम बाहरी तौर पे भले अलग-अलग हों, कहने का था भाई रूप रंग हम सबके अलग-अलग होते हैं, हम लोग के चेहरे नहीं मिलते, तो हम बाहरी तौर पे भले अलग-अलग हों, लेकिन हमारी आत्मा एक होती है, क्योंकि हमें जन्म देने वाला ईश्वर एक है। तो जब वो एक है तो हम अलग-अलग कैसे हो सकते हैं? तो हमें भेदभाव नहीं करने चाहिए। अंतिम भाग में कवि कहना चाहता है कि विपत्ति और विघ्न को हटाते हुए मनुष्य को अपने चुने हुए रास्तों पर चलना चाहिए, आपसी समझ को बनाए रखना चाहिए और भेदभाव को नहीं बढ़ाना चाहिए। ऐसी सोच वाला मनुष्य ही अपना और दूसरों का कल्याण और उद्धार कर सकता है। तो यहाँ पर क्या बोला उन्होंने, विपत्ति और विघ्न को हटाते हुए मनुष्य को मनुष्य को अपने चुने हुए रास्तों पर चलना चाहिए। कहने का मतलब हम ऐसे रास्ता नहीं चुने कि जो बहुत इजी हो। हम हमारा जो इच्छा है, जो मन है, हमें उसे ये नहीं कि सोचे कि इसमें तकलीफ है तो हम नहीं जाएंगे। जाहिर सी बात है सच्चाई और अच्छाई का रास्ता मुश्किल ही होता है, तो हम उस रास्ते को चुने जो सही है, जो अच्छा है, उसको चुने। उसमें जो भी विपत्तियां, जो भी विघ्न आए, उन्हें हमें अपनी कोशिशों के द्वारा हटाना चाहिए, क्योंकि यही रास्ता सही होता है। जो भी हम शॉर्टकट लेते हैं, जाहिर सी बात है वो शॉर्टकट होगा, इजी होगा, लेकिन कहीं ना कहीं गलत होता है और उन रास्तों पर किसी तरह के हडल्स नहीं होते, कोई तरह की मुसीबतें नहीं होती। तो ऐसे रास्तों पर चलिए और मनुष्यों का हमेशा जो दूसरे परोपकार करते रहिए, दूसरे मनुष्यों का जो है अच्छा हमेशा चाहते रहिए। तो यहाँ पर हमने ये जो आठों छंद इस कविता के थे आपको लाइन बाय लाइन समझाए। इनका डिटेल एक्सप्लेनेशन पहले भी अवेलेबल है, आप हमारे चैनल पे जाके उसको जरूर देखिएगा। अब इसी चैप्टर से रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, विचार लो कि मृत्यु हो, कवि ने ऐसा क्यों कहा है? हमें सुमृत्यु कैसे बनाया, कैसे बनाया जा सकता है? तो यहाँ पर उन्होंने क्या बोला है कि जो शब्द बोला है ना, विचार लो की मृत्यु हो, कवि ने ऐसा क्यों कहा है, ऐसा कहने का तात्पर्य क्या है उनका? कवि ने मनुष्य से मृत्यु होने की बात इसलिए कही है क्योंकि इसे दो पॉइंट्स में हमने समझाया है। मानव शरीर नश्वर है, नश्वर मतलब ये एक दिन नष्ट होगा, हमेशा नहीं रहेगा, ये शाश्वत नहीं है, यानी कि हमेशा बना नहीं रह सकता, ये नश्वर है, एक दिन जाकर नष्ट होना ही होना है। इस संसार में जिसका भी जन्म हुआ है उसे एक ना एक दिन अवश्य मरना है। तो यानी कि विचार लो कि मृत्यु हो, यानी कि अपने मन में ये चीज कल्पना कर लो कि एक दिन मृत्यु निश्चित है। मनुष्य चाहकर भी अपनी मृत्यु को नहीं टाल सकता। हम चाहें कि हम अपनी मृत्यु को टाल दें, ये संभव नहीं है, हम नहीं टाल सकते हैं। मनुष्य अच्छे अच्छे कर्म करके और दूसरों के प्रति सहानुभूति दिखाते हुए परोपकार करके अपनी मृत्यु को सुमृत्यु बना सकता है। यानी कि मृत्यु निश्चित है, ये कंफर्म है, लेकिन सुमृत्यु, सुमृत्यु मतलब कि हम मृत्यु के बाद भी, यानी बहुत अच्छी मृत्यु हो, यानी कि अपने कर्मों के माध्यम से हम उस मृत्यु को सुमृत्यु बना सकते हैं। कि मतलब ऐसे कर्म करें कि हमारी मृत्यु के बाद भी लोग हमें याद करें, तो ऐसी मृत्यु ही सुमृत्यु कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि किसके जीने और मरने को एक समान बताता है? कवि ने यहाँ पे बताया ना, जिसका जीना भी और मरना भी दोनों एक ही समान है, ऐसा कौन होता है? इस नश्वर संसार में हजारों लाखों लोग प्रतिदिन मरते हैं, इनकी मृत्यु को लोग थोड़े ही दिन के बाद भूल जाते हैं। ये लोग अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए ही जीते हैं, उन्हें दूसरों के दुख पीड़ा से कुछ लेना देना नहीं होता। दूसरों के बारे में ये ना सोचने का कारण ऐसे लोगों की मृत्यु के कुछ लेना देना नहीं होता है। आत्मकेंद्रित होकर अपनी स्वार्थ हित साधना में लगे रहने वालों के जीने और मरने को एक समान बताया है। तो ये किन के बारे में बात करिए, मतलब जिनका जीना और मरना दोनों, यानी कि जो लोग सिर्फ अपने लिए जीते हैं, यानी कि दूसरा क्या करे, दूसरा क्या सोचता है, क्या करता है, ऐसे लोगों से कोई मतलब नहीं। आत्मकेंद्रित यहाँ पर जो शब्द इस्तेमाल किया गया आत्मकेंद्रित, यहाँ तात्पर्य क्या है कि वो सिर्फ अपने लिए ही जी रहे हैं, इनको कोई मतलब नहीं है कि हमारे आसपास जो लोग हैं उनको हमारी वजह से कोई तकलीफ हो रही है या हम उनकी कोई मदद कर सकते हैं, कोई दुख है उनको तो उसको हम बांट सकते हैं, किसी से कोई चीज से मतलब नहीं रहता। वो ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं, वो अपने लिए ही जी रहे हैं और अपने लिए ही मरेंगे, यानी कि इनके जीने और मरने का कोई भी मतलब नहीं होता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। अखंड आत्मभाव भरने के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है? तो यहाँ पर एक लाइन थी अखंड आत्मभाव भरे, तो यहाँ पर इससे क्या मतलब उन्होंने बताया है।
अखंड आत्मा भरने के माध्यम से कवि ये कहना चाहता है कि लोग एक दूसरे के, एक दूसरे से वैमनस्य, ईर्ष्या, द्वेष आदि भाव ना रखें और सारी दुनिया के लोग एक साथ अखंडता बनाए रखने हेतु सभी को अपना भाई माने। तो कहने का मतलब है कि हम इस धरती पर आए हैं, हमें एक ही ईश्वर ने पैदा किया है। जो हम भेदभाव जो बनाए रखते हैं, हमें ये सब चीज़ें नहीं करनी। हम एक धरती पर हैं और सभी को अपना भाई मानते हुए इस पूरी धरती को हम एक परिवार की तरह मानकर चलें। अखंड मतलब जिसको हम तोड़ नहीं सकते हैं। परिवार में क्या होता है, सब एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, टूटे हुए तो नहीं रहते। तो वही यहाँ पर यानी कि अखंड, जिसे तोड़ा ना जा सके, तो ऐसे भाव के साथ हमें इस धरती पर जीवित रहना चाहिए। प्राय लोग जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्रवाद, संप्रदाय आदि की संकीर्णता में फंसकर मनुष्य को भाई समझना तो दूर, मनुष्य ही नहीं समझते हैं। कवि इसी संकीर्णता का त्याग करने और सभी के साथ आत्मीयता बनाने की बात करते हैं। तो हम क्या करते हैं, वो इस जाति का है, वो इस धर्म का है, वो इतनी नीची जाति का है, उसके हाथ का पानी नहीं पियो, उसके घर नहीं जाओ, वो वो दूसरे धर्म का है, उसके यहाँ से नहीं, तो ये जो है वो काले है, वो गोरा है, तो ये जो भाव होते हैं ना, किसी काम के नहीं है, सब बेकार है। हमें ये भाव नहीं रखने हैं अपने अंदर। क्यों? क्योंकि ये जो संकीर्णता यानी कि ये जो छोटी सी सोच हमने अपने अंदर पाल लेते हैं, तब हम खुलकर जी नहीं पाते, सोच नहीं पाते चीजों को। तो हमें क्या करना है, हमें ये सारी चीजें भुला देनी है और सभी को मनुष्य समझना है। तो जब ये संकीर्णता हमारे अंदर पलती है ना, तो क्या होता है ना, हम दूसरे को मनुष्य ही समझना भूल जाते हैं कि वो कोई जीवित प्राणी है। तो ये बहुत ही गलत सोच होती है, इसलिए हमें इस सोच का त्याग करना चाहिए। हमें अपने अंदर अखंड आत्मभाव रखना है, यानी कि दूसरों को अपना समझने वाला अखंड, यानी जिसे तोड़ा ना जा सके, ऐसे भाव के साथ इस धरती पर हमें विचरण करना है। अब है प्रश्न संख्या चार, मनुष्य किसी अन्य को अनाथ समझने की भूल कब कर बैठता है? कविता में बताया गया ना, कब वो दूसरे अन्य, किसी अन्य को अनाथ समझता है, वे ऐसी भूल कब करता है? यह मनुष्य की स्वाभाविक प्रवृत्ति है कि धन आते ही उसके मन में घमंड का भाव आ जाता है। वह अहंकारपूर्ण बातें और आचरण करने लगता है। धन देखकर कुछ लोग उसकी चाटुकारिता करने लगते हैं। ऐसे में वह धनवान व्यक्ति खुद को बलशाली समझने लगता है। धन और बल का मेल होते ही वह अनैतिक आचरण पर उतर आता है। वह दूसरों को अपने से कमजोर और अनाथ समझने लगता है। तो क्या होता है, धन, ठीक है ना, पैसा जब मनुष्य के पास में आता है ना, तो उसके अंदर घमंड आ जाता है। और वो घमंड क्या होता है, वो दूसरों को अपने आप से छोटा, कमतर, यानी कि बेकार से समझने, जैसे कीड़े मकोड़े होते हैं उस तरीके से समझने लगता है। और ऐसे धनी व्यक्ति को जो है, जो लोग लालची होते हैं, उसकी चाटुकारिता यानी कि उसकी चापलूसी करने लगते हैं।
और ये ऐसा व्यक्ति के साथ जब ऐसे चापलूस लोग मिल जाते हैं, यानी कि धन भी है, घमंड भी है और ताकत भी जब ऐसे लोगों के हाथ में आ जाता है, तब ऐसा व्यक्ति दूसरों व्यक्तियों को एकदम बेकार, अनाथ समझने लगता है। यानी कि ऐसे जो साधारण मनुष्य हैं वो सभी अनाथ हैं, उनका कोई भी साथ देने वाला नहीं हो जाता, ऐसी उसकी सोच हो जाती है। तो कैस कब होता है? जब व्यक्ति के पास धन आता है, घमंड, धन के साथ घमंड आता है, घमंड के साथ चाटुकारिता आती है और चाटुकारिता वाले व्यक्ति ही उसको ताकत प्रदान करते हैं और तब वो सभी मनुष्यों को अनाथ समझने लगता है। शुरू करते हैं सबसे पहले कविता के साथ में। हम कविता को पढ़ेंगे पहले। पावस ऋतु थी parvat pradesh, पल पल परिवर्तित प्रकृति वेश। मेखलाकार पर्वत अपार, अपने सहस्र द्रंग सुमन फाड़, अवलोक रहा है बार बार। नीचे जल में निज महाकार, जिसके चरणों में पला ताल, दर्पण सा फैला है विशाल। गिरी का गौरव गाकर झरझर, मंद में नस नस उत्तेजित कर, मोती की लड़ियों से सुंदर, झरते हैं झाग भरे निर्झर। गिरिवर के उर से उठ उठ कर, उच्चाकांक्षाओं से तरुवर, हैं झांक रहे नीरव नभ पर, अनिमेष अटल कुछ चिंता परा। उड़ गया अचानक लो भूधर फाड़, अपार पारद के पार। रव शेष रह गए निर्झर, है टूटा पहाड़ भूपर अंबर। धस गया धरा में सभय शाल, उठ रहा धुआं जल गया ताल। ज्यों जलद यान में विचर विचर था इंद्र खेलता इंद्रजाल। तो किस तरीके से ऋतु यानी कि वर्षा ऋतु में पर्वतों पे पल पल में जो है दृश्य परिवर्तित होते हैं, किस तरीके से वृक्ष महसूस दिख रहे हैं, कैसे उस पर पहाड़ों पर खिले हुए फूल दिखाई दे रहे हैं, फूलों को किस तरीके से आंखों की तुलना दी गई है, बहुत ही सुंदर दिखाया गया है। तालाब है, तालाब को दर्पण की उपमा दी गई है कि वो एक दर्पण के मात्र जो है दिखाई दे रहा है। और किस प्रकार इंद्र भगवान इस पल पल परिवर्तित होते प्रवेश में अपने रथ को लेकर इधर उधर विचरण कर रहे हैं। बहुत ही अच्छा वर्णन किया है सुमित्रा नंदन पंत में। इस पोयम की हमने लाइन वाइज एक्सप्लेनेशन आपको पहले करी हुई है, तो इसको आप जरूर देख लीजिएगा पहले। अब इसके सार को हम समझते हैं। यहाँ पर क्या दिया गया है, कवि ने इस कविता में प्रकृति का ऐसा वर्णन किया है कि लग रहा है प्रकृति सजीव हो उठी है। तो यहाँ पर सजीव आंख का होना, विचरण करना, अपने आप को देख के शर्माना, तो ये सब यहाँ पर सजीव क्यों, मानव से तुलना। तो एक तरीके से आप यहाँ देखेंगे यहाँ पर मानवीयकरण अलंकार काफी हद तक मौजूद है।
कवि कहता है कि वर्षा ऋतु में प्रकृति का रूप हर पल बदलता है। जाहिर सी बात है, जैसे जैसे बादल आते हैं आपकी छांव आ जाती है, कभी कभी आप देखते हैं छांव आएगी, कभी जो है एकदम से बादल खूब जोर से बरसने लगते हैं, फिर धूप आ जाती है, तो कैसे पल पल परिवर्तित होते हैं पर्वत पर, ये चीज बताई गई है। कभी वर्षा होती तो कभी धूप निकल आती। पर्वतों पर उगे हजारों फूल ऐसे लग रहे हैं जैसे पर्वतों की आंखें, और वह इन आंखों के सहारे अपने आप को अपने चरणों में फैले दर्पण रूपी तालाब में देख रहे हैं। तो अब क्या है, जैसे पहाड़ है, ये इस तरीके से पहाड़ होते हैं, पहाड़ के तल में जो है तालाब है और पहाड़ों के ऊपर फूल खिले हुए हैं। तो उन्होंने क्या बोला कि जैसे लग रहा है पहाड़ों की लाखों करोड़ों आंखें निकल आई हैं और वो अपनी इन आंखों से जो है अपने रूप को, वर्षा ऋतु में रूप तो बहुत निखर आता, हरियाली छा जाती है, तो अपने इस रूप को वो जो तालाब है उसके चरणों के तले, यानी कि पर्वत के नीचे जो तालाब है चरणों के तले, वहां पर अपने रूप को देखकर बहुत ही अच्छा महसूस कर रहा है कि किस तरीके से हम सुंदर लग रहे हैं। पर्वतों से गिरते हुए झरने कलकल की मधुर आवाज कर रहे हैं, जो नस नस में प्रसन्नता से भर रहे हैं। अब क्या है, झरने की जो आवाज है, अब जो वर्षा ऋतु जब होती है ना तो झरनों की आवाज भी बहुत तेज हो जाती है क्योंकि उसमें पानी बहुत ज्यादा आ जाता है, तो उनकी जो आवाज है वो बहुत तेज होने से क्या है, मन में उत्तेजना। आप क्या है ना, जैसे कोई चीज होती है ना, हम अभी शांत स्वभाव में है, कोई चीज अगर हम फास्ट म्यूजिक सुनते हैं तो हमारी क्या होती है, हार्ट बीट तेज होने लगती है, अंदर थोड़ा जोश आने लगता है। तो उसी तरीके से इस जोश भरे झरने को गिरता हुआ सुनकर भी हमारे अंदर प्रसन्नता और जोश का प्रवाह हो जाता है। वो इतना सुंदर तरीके से गिर रहे हैं। पर्वतों पर उगे हुए पेड़ शांत आकाश को ऐसे देख रहे हैं जैसे वह उसे छूना चाह रहे हैं। अब पर्वत तो एक तो इतने ऊंचे होते ही होते हैं, अब उसके ऊपर भी अगर पेड़ निकले हों तो वो तो और ऊंचे दिखेंगे। तो मतलब पर्वत जो है के ऊपर, पर्वत के ऊपर जो पेड़ है वो अपने आप को और ऊंचा साबित करने के लिए इतना ऊंचा जा रहे हैं जैसे लगता है वे कुछ देर में आकाश को छूने की कोशिश कर रहे हैं। इतने लंबे लंबे होते चले जाते हैं। बारिश के बाद मौसम ऐसा हो गया है कि घनी धुंध के कारण लग रहा है मानो पेड़ कहीं उड़ गए हों, अर्थात गायब हो गए हों। अब क्या होता है, बारिश हुई, धुंध छा जाती है, को धुंध यानी कि कोहरा, फॉग जो छाता है ना, फॉग, फॉग आ गया। अब क्या होगा, पेड़ों के ऊपर से वो पेड़ जो अभी तक आसमान को छूने की कोशिश कर रहे थे वो एकदम से गायब हो गए। गायब हो गए मतलब वो धुंध के पीछे छिप जाते हैं, हमें दिख ही नहीं रहे हैं। तो अब हम क्या करें, हमको जब दिखते नहीं है तो हम उनको समझते हैं कि एकदम से अभी पेड़ तो थे और अभी गायब हो गए, एकदम से ऐसे प्रतीत हो रहा है।
चारों ओर धुआं होने के कारण लग रहा है कि तालाब में आग लग गई है। अब तालाब के ऊपर से फॉग आना शुरू हुआ, ठीक है, वहां से जो धुंध है वो वहां से आनी शुरू हुई, तो ऐसा लग रहा है कि तालाब जल रहा है और सारा धुआं वहीं से उठ रहा है। तालाब के ऊपर आप कभी भी कहीं पर भी आप जाओगे ना तो आप देखना ना, जब पानी होता है तो पानी के ऊपर धुएं की एकदम लेयर टाइप की, जहां फॉग होगा वहां उस तालाब के ऊपर एक लेयर सी जम जाती है, तो जैसे लगता है कि तालाब के अंदर से ही वो धुआं निकल रहा है, कि तालाब जल रहा है और उसके अंदर से वो धुआं निकल के चारों तरफ फैल रहा है और आग लग गई है। ऐसा लग रहा है कि ऐसे मौसम में इंद्र भी अपना बादल रूपी विमान लेकर इधर उधर जादू का खेल दिखाता हुआ घूम रहा है। अब क्या है, अब ये मौसम जो ऐसा परिवर्तित हो रहा है तो इंद्र भगवान भी क्या है, बादलों का जो है वो रथ लिए इधर उधर विचरण कर रहे हैं और इधर उधर विचरण करने के कारण वो रूप जो है वो जादू दिखा रहे हैं, क्योंकि इंद्र भगवान को ही जो है वर्षा का, वर्षा कराने के लिए बताए, वर्षा के भगवान होते हैं वो, कि मतलब सब धन्य धान्य भरते हैं पृथ्वी पर। तो अब बरसात इंद्र भगवान के कारण ही होती है। तो अब ये जो पल पल जो परिवर्तित परिदृश्य हो रहा है तो वो एक जादू सा प्रतीत हो रहा है। तो ये जादू सारा कौन कर रहा है? ये सारा जादू इंद्र भगवान स्वयं कर रहे हैं कि मतलब अपने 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 विमान को लिए इधर उधर घूम रहे हैं और उसके कारण ये सारा जादू संपन्न हो रहा है, क्योंकि उन्होंने ही बारिश करी है, बारिश वर्षा ऋतु लेकर आए हैं और सभी उन्हीं के कारण संपन्न हुआ है। तो ये हमारी जो कविता हमने पढ़ी अभी, parvat pradesh mein pavas, सुमित्रा नंदन पंत जी द्वारा लिखित, तो इस का पूरा सार था, हमने आपको यहाँ पर समझाया। अब इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को हम देखते हैं। तो पहला प्रश्न क्या है, पल पल परिवर्तित प्रकृति वेश के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है? तो जो एक कविता, एक लाइन आई है ना, पल पल परिवर्तित प्रकृति वेश, तो यहां पर इसका तात्पर्य क्या कहना है कि मतलब बार हर घड़ी जो है वो क्या हो रहा है, अपना वेश बदल रही है प्रकृति। कभी बारिश हो रही है, कभी धूप निकल रही है, कभी धुंध आ रही है, कभी बादल आ जा रहे हैं। तो एक तरीके से क्या हर पल में वो अपने प्रकृति वेश को बदल रही है। तो इसे आप लिखेंगे कैसे, पल पल प्रकृति परिवर्तित प्रकृति वेश के माध्यम से कवि ये कहना चाहता है कि पर्वतीय प्रदेश की वर्षा ऋतु में प्रकृति में क्षण क्षण बदलाव आता है, यानी कि हर एक सेकंड में बदलाव आता है। वहां अचानक सूर्य बादलों में छिप जाता है, बादल गहराते ही वर्षा होने लगती है, चारों ओर धुआं धुआं छा जाता है। पल पल में हो रहे इस परिवर्तन को देखकर लगता है कि प्रकृति अपना वेश बदल रही है। वेश मतलब जैसे लोग ना जल्दी जल्दी अपने कपड़े बदलते हैं, उसी तरह प्रकृति भी पल पल जो है अपने कपड़ों को बदल रही है। कभी एकदम से तेज धूप चटक कपड़े पहन के आ जाएगी, कभी बारिश हो जाएगी तो बहुत ही सिमरी सिमरी से जैसे होते हैं चमकने वाले कपड़े होते हैं वो पहन लेती है। फिर एकदम से क्या गहरे बादल आ जाएंगे, तो गहरे बादल का मतलब क्या है, उसने डार्क रंग के कपड़े पहन लिए। फिर एकदम से धुआं आ जाएगा तो कैसे फ्रिल वाले कपड़े एकदम एकदम सॉफ्ट से लाइट से कपड़े पहन लिए। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि प्रकृति बार बार अपने वेश को बदल रही है। प्रश्न संख्या दो है, कविता में पर्वत का कौन सा मानवीय कार्य करते हुए दर्शाया गया है? पर्वत को कौन सा मानवीय कार्य, ऐसा कौन सा कार्य जो बताया गया है जो मानवों द्वारा संपन्न होता है? एक तो उनकी आंखों का होना जो तालाब में देखकर वो अपने आप को रीझ रही है, ऐसा एक कार्य था ना। तो और कौन से कार्य है देखते हैं। parvat pradesh mein pavas कविता में वर्णित पर्वत अत्यंत ऊंचा और विशाल का है। पर्वत पर हजारों फूल खिले हैं। पर्वत के चरणों के पास ही स्वच्छ जल से भरा तालाब है। पर्वत इस तालाब में अपनी परछाई निहारते हुए आत्ममुग्ध हो रहा है। उसका यह कार्य किसी मनुष्य के कार्य के समान प्रतीत होता है। जो फूल खिले थे उसे आंखों की संज्ञा दी गई थी ना, तो वो उन आंखों से अपने पैरों तले जो है, यानी कि पर्वत के नीचे जो तालाब है उसे दर्पण बताया गया, शीशा बताया गया है, मिरर, तो उसमें वो अपने आप को देख रहा है और आत्ममुग्ध हो रहा है, मतलब बहुत ही खुश हो रहा है अपने रूप को देखकर। अब खुश होना का कार्य कौन करता है? ये मनुष्य द्वारा संपन्न होता है। तो ये पर्वत का कार्य है जिसे क्या बताया गया है, मनुष्यों द्वारा संपन्न होता है, जिसे पर्वत संपन्न कर रहा है। प्रश्न संख्या तीन है, पर्वतीय प्रदेश में स्थित तालाब के सौंदर्य का चित्रण कीजिए। तो यहाँ पर एक तालाब है ना, जिसको बताया गया है, जिसके ऊपर धुआं उठाया है, जो दर्पण की तरह है, यानी कि बहुत ही साफ और स्वच्छ है, ऐसा बताया गया। तो क्या दिया है, पर्वतीय प्रदेश में पहाड़ की तलहटी में एक विशाल आकार का तालाब है। वहां पर होने वाली वर्षा के जल से यह तालाब परिपूर्ण रहता है। यानी कि जो वर्षा होती है पहाड़ों पर, वो क्या करता है, वो तालाब को पूरी तरीके से भरे रहता है। तालाब के पास ही विशालकाय पर्वत है। इसकी परछाई इसके पानी में उसी तरह दिखाई देती है जैसे साफ दर्पण में कोई वस्तु दिखाई देती है। तो उसका मतलब पानी एकदम स्वच्छ है, जैसे कि दर्पण में कोई चीज एकदम साफ स्वच्छ दिखाई देती है, वैसे ही पर्वत की आकृति वहां पर दिखाई दे रही है। अब है प्रश्न संख्या चार, पर्वत में गिरने वाले झरनों की विशेषताएं लिखिए। यानी कि पर्वत पे जो झरने गिरते हैं उसके बारे में भी बात की गई ना, तो उसकी कुछ विशेषताओं के बारे में लिखना। कैसे कलकल करके झरने जो हैं वो क्या करते हैं, नस नस में प्रसन्नता और उत्तेजना को भर देते हैं। तो उन झरनों के बारे में आपको यहाँ पर उनकी विशेषता के बारे में लिखना है। पर्वतीय प्रदेश में वर्षा ऋतु में पर्वत के सीने पर झरझर करते हुए झरने गिर रहे हैं। इन झरनों की ध्वनि सुनकर ऐसा लगता है जैसे ये पर्वतों का गौरव गान कर रहे हों। गौरव गान मतलब यानी कि बता रहे हैं कि पर्वत कितने अच्छे होते हैं, कितने बड़े होते हैं, और हम वहां से गिरते हुए बहुत ही विशाल से प्रतीत हो रहे हैं।
इन झरनों का सौंदर्य देखकर नस नस में उत्तेजना भर जाती है। ये झरने इतने सुंदर लगते हैं, इनकी आवाज इतनी अच्छी होती है कि वो हमारे मन में भी उत्तेजना को प्रवाहित कर देते हैं। ये पर्वतीय झरने झाग युक्त हैं, जिन्हें देखकर लगता है कि ये सफेद मोतियों की लड़ी है। अब जब झरने गिरते हैं ना तो देखिए थोड़ी दूर तो पानी दिखेगा, उसके बाद एकदम वो सफेद सफेद से दिखने लगते हैं, वो तो स्पीड से ऐसे गिरते हैं। और जहां अगर वो नीचे जहां टकरा रहे हो वहां तो पूरी तरीके से झाग झाग हो जाता है। तो ये झाग ऐसा लगता है जैसे पानी नहीं मोतियां, बहुत ढेर सारी मोतियां जो हैं वो झरने अपने साथ बहाकर लेकर आ रहे हैं। तो ये इस तरीके से सुंदरता जैसे कविता में बताई गई है वही उसको ही आपको यहाँ शब्द प्रदान करने हैं। कविता के माध्यम से नहीं, इसे आपको सरल हिंदी में यहाँ पर लिखना है। तो क्या है, चलिए देखते हैं। सबसे पहले गीत को देखते हैं, पढ़ेंगे हम। कर चले हम फिदा जानुतन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। सांस थमती गई नब्ज जमती गई, फिर भी बढ़ते कदम को न रुकने दिया। कट गए सर हमारे तो कुछ गम नहीं, सर हिमालय का हमने न झुकने दिया। मरते मरते रहा बाकपन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। जिंदा रहने के मौसम बहुत हैं, मगर जान देने की रुत रोज आती नहीं। हुस्न और इश्क को, इश्क दोनों को रुसवा करे, वो जवानी यो खून में नहाती नहीं। आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। राह कुर्बानियों की ना वीरान हो, तुम सजाते ही रहना नए काफिले। फतह का जश्न इस जश्न के बाद है, जिंदगी मौत से मिल रही गले। बांध लो अपने सर से कफन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। खींच दो अपने खूं से जमी पर लकीर, इस तरफ आने पाए न रावण कोई। तोड़ दो हाथ अगर हाथ उठने लगे, छू न पाए सीता का दामन कोई। राम भी तुम तुम ही लक्ष्मण साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। तो ये गीत है कि किस तरीके से एक सैनिक जो है वो अपने सभी फर्जों को निभाते हुए अब अपनी जान, उसकी सांसें थम रही हैं, जा रहा है। अब जो सैनिक आएंगे उसकी जगह पर इस देश की रक्षा के लिए, तो उनके लिए वो एक संदेश छोड़ रहा है कि तुमको भी आगे अपनी जान की परवाह किए बगैर किस तरीके से अपने देश की तुम्हें रक्षा करनी है। इस गीत में यही चीज समझाई गई है। तो चलिए अब इस गीत के सार को हम समझते हैं। तो ये जो गीत प्रस्तुत किया, हमने बताया था आपको कि कैफी आजमी जी द्वारा लिखा गया है।
प्रस्तुत गीत में देश के सैनिकों की भावनाओं का वर्णन किया गया है। जो सैनिक जो सैनिक युद्ध भूमि में रहते हैं, जहां पर लड़ाई हो रही होती है, कभी भरोसा नहीं होता किस पल किसकी मौत आ जाए, तो उन सैनिकों की भावनाओं को निकल के आ रहा है किस तरीके से आप आइए और जैसे जैसे मरते जाते हैं उनकी उनकी जगह दूसरे और सैनिक लेते जाते हैं जगह, और बिल्कुल भी नहीं डरते वो अपनी जान को गंवाने के लिए, बस सिर्फ इसलिए कि हमारे देश को कोई मैला ना करने पाए, कोई दुश्मन हमारे देश की ज़मीन पर कदम रखने ना पाए। क्यों? क्योंकि अगर वो रखेगा तो उसके कदम से हमारी ज़मीन मैली हो जाएगी। तो ये बहुत ही कोशिश करते रहते हैं सैनिक। सैनिक कभी भी देश के मान सम्मान को बचाने में पीछे नहीं हटता, यानी कि हमने बताया ना, कोई भी बाहर का बाहरी दुश्मन को आने वो नहीं देते हैं, फिर चाहे उसे अपनी जान से ही हाथ क्यों ना गंवाना पड़े। भारत चीन युद्ध युद्ध के दौरान सैनिकों को गोलियां लगने के कारण उनके सांसें रुकने लगी थी। तो ये जो गाना फिल्माया गया वो भारत और चीन का जो युद्ध हो रहा था उस युद्ध में किस तरीके से गोलियां लगी सैनिक को और उनकी सांसें थमने लगी, तब ये गाना गाया जा रहा है उन सैनिकों के माध्यम से। ठंड के कारण उनकी नाड़ियों में खून जम रहा था। अब चीन पहाड़ियों पे हो रहा था, इतनी ठंड थी कि जो सब कुछ जमता चला जा रहा था, लेकिन तब भी वो पुरजोर कोशिश कर रहे थे अपने आप से, परंतु उन्होंने किसी चीज की परवाह ना करते हुए दुश्मनों का बहादुरी से मुकाबला किया, दुश्मनों को आगे नहीं बढ़ने दिया। सैनिक गर्व से कहते हैं कि हमें अपने सिर भी कटवाने पड़े तो हम खुशी खुशी कटवा देंगे, पर हमारे गौरव के प्रतीक हिमालय को हमने हम झुकने नहीं देंगे, अर्थात हिमालय पर दुश्मन के कदम नहीं पड़ने देंगे। तो उन्होंने कहा कि भाई ये भारत चीन जो युद्ध हुआ ये हिमालय पे ही तो हुआ, तो अब वहां पे उनके कहने का क्या तात्पर्य था कि हमको अगर अपने सिर कटवाने पड़े तो हम कटवा देंगे, मगर हम अपने हिमालय के सिर को जो हमेशा, भाई हिमालय जो है वो हिंदुस्तान का ताज माना जाता है, सिर के ऊपर रखा हुआ ताज, तो हम हिमालय के सिर को नहीं झुकने देंगे। कारण क्यों है? क्योंकि ये जो युद्ध हो रहा था उसमें भारत जो चीन सेना है वो भारतीय सेना में घुस रही थी, सीमा में घुस रही थी, तो वो उसमें नहीं घुसने दे रहे थे। मतलब हमको मरना पड़े तो हम मर जाएंगे, लेकिन हम दुश्मनों को, दुश्मनों के पैर अपनी जमीन पर नहीं आने देंगे, चाहे हमको कुछ भी करना पड़े। आखिरी में क्या है, जान लेने जान ले लो, हम जब मरते रहेंगे मारते रहेंगे और हमारी जान भी चली जाए तो भी हम परवाह नहीं करेंगे।
लेकिन देश के लिए प्राण न्यौछावर करने की खुशी कभी-कभी किसी-किसी को ही मिल पाती है, अर्थात सैनिक देश पर मर मिटने का एक भी मौका नहीं खोना चाहते। तो यहाँ पर सैनिकों के लिए मर मिटना जो है एक उत्सव से कम नहीं है, और देश के लिए मरना तो बहुत बड़ी बात होती है। तो देश के लिए अगर मर रहे हैं तो ये एक उनके लिए ऐसा त्योहार है जिसे वो मनाना ही चाहते हैं। तो वही बताते हैं कि हम भाई मरते तो सभी हैं, सभी मरेंगे, लेकिन हम अपने देश के लिए मर रहे हैं, इससे बड़ी बात हमारे लिए कुछ भी नहीं है। जिस तरह से दुल्हन को लाल जोड़े में सजाया जाता है, उस तरह सैनिकों ने भी अपने प्राणों का बलिदान देकर धरती को खून से लाल कर दिया है। सैनिक कहते हैं हम तो देश के लिए बलिदान दे रहे हैं, परंतु हमारे बाद भी ये सिलसिला चलते रहना चाहिए। तो अब वो क्या कहते हैं कि जिस तरीके से दुल्हन की जब जब लड़की की शादी होती है तो उसे लाल जोड़े में सजाया जाता है, तो उसी तरीके से उन्होंने बताया कि आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, कि मतलब हमने इस धरती को बचाए रखने के लिए अपने प्राणों की दान दे दिया, हमने अपना खून बना बहा दिया और इस पूरी धरती को लाल कर दिया, जैसे कि दुल्हन लाल जोड़े में होती है। अब तुम्हारी बारी है, तुम्हें इस धरती को इसी तरीके से सजाए रखना है, अर्थात अगर इस पे कोई हमला करता है तो तुम्हें भी अपने खून को ऐसे ही बहाना है और इस धरती को इस लाल जोड़े में सजाए रखना है। जब भी जरूरत हो तो इसी तरह देश की रक्षा के लिए एकजुट होकर आगे आना चाहिए। सैनिक अपने देश की धरती को सीता के आंचल की तरह मानते हैं और कहते हैं कि अगर कोई हाथ आंचल को छूने के लिए आगे बढ़े तो उसे तोड़ दो। अपने वतन की रक्षा के लिए तुम ही राम हो, तुम ही लक्ष्मण हो, अब देश की रक्षा का दायित्व तो तुम पर है। तो अब यहां पर अंतिम पंक्तियों में जो बोलते हैं कि अगर जरूरत पड़े तो तुमको भी अब बलिदान देने से पीछे नहीं हटना है। ये धरती एक सीता माँ की तरह है। जिस तरीके से रावण ने आकर उनके आंचल को मैला किया था, उनको पकड़ा था, तुमको भी क्या करना है, तुम्हें भी राम और लक्ष्मण बनकर इस सीता माँ के आंचल की रक्षा करनी है कि कोई भी रावण जो है इस धरती पर कदम ना रखने पाए। तुम्हें इस धरती को बचाए रखना है, संवारे रखना है, चाहे जितनी कोशिश करनी पड़े तुम करते रहो। हमने तो अपना फर्ज निभा दिया, हमने अपने बालों अप, अपना जितना कर्तव्य था वो पूर्ण किया, अपनी जान भी न्यौछावर कर दी। अब तुम्हारी बारी है, तुम आओ और इस धरती को इसी तरीके से संवार कर संवार कर सजा कर रखे रहो, चाहे तुम्हें इसके लिए अपने प्राणों को क्यों ना खोना पड़े। तुम जवान हो, तुमको अपने खून, तुम्हारी जवानी कैसे प्यार में और इश्क में ज्यादा ऐसी नहीं, तुमको क्या करना है, अब तुम्हें इस धरती के लिए बलिदान देना है। तो ये कवि जो कविता थी ये बहुत ही प्रोत्साहित करती हुई सॉरी कविता कह रही गीत, ये गीत बहुत ही प्रोत्साहित करता हुआ था। हम लोगों को इस चीज़ में, चीज़ों में समझना चाहिए कि जो सैनिक हमारे देश की रक्षा करते हैं वो कितनी मुश्किल परिस्थितियों में सा, का सामना करते हैं, कितना देखिए पहाड़ों पर होता है, कितनी ठंड में वो रक्षा करते हैं। तो एक बार आप उस चीज़ को महसूस करेंगे तो इस गीत की जो गहराई है उसको समझ पाएंगे। क्योंकि आज हम सुकून से अगर अपने घरों में बैठे हैं तो इन्हीं लोगों के कारण, नहीं तो बाहर से दुश्मन कम नहीं है जो हमारे देश पर हमला कर सकते हैं। तो इनको आप अपने दिल की गहराई से महसूस करने की कोशिश करिए तो ये गीत आपको बहुत ही अच्छा लगने लगेगा। अब इसी गीत यानी कि कर चले हम फिदा जानो तन साथियों से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को हम देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। प्रश्न संख्या एक है, कर चले हम फिदा जानो तन के माध्यम से सैनिक क्या कहना चाहते हैं? यानी कि ये जो लाइन बोली गई है इसके माध्यम से एक सैनिक कहना क्या चाह रहा है, क्या चीज को बयां करना चाह रहा है। कर चले हम फिदा जानो तन के माध्यम से सैनिक देशवासियों और युद्ध कर रहे अपने साथियों से ये कहना चाहते हैं कि उन्होंने साहस और वीरता से अपने देश की रक्षा की है और ये अपने तन में प्राण रहते हुए उन्होंने देश की मर्यादा और प्रतिष्ठा पर आंच नहीं आने दी है। उन्होंने अपने सीने पर गोलियां खाकर देश के लिए अपने प्राणों का उत्सर्ग कर दिया। अब देश की रक्षा के लिए तुम्हें भी अपने प्राणों की बाजी लगा देना है। तो कहने का मतलब क्या है, जो सैनिक है वो यहां पर बता रहे हैं किसके, जो उस और अपने उसके साथी सैनिक है उनको और अपने देशवासियों को ये बोल रहे हैं कि हमारा जो फर्ज था, हमने अपने सीने पे गोलियां खाई, अपने फर्ज को निभाया और इस देश की सेवा में अपने आप को अर्पण कर दिया। सब कुछ हमारे पास जितना था हमने सब कुछ दे दिया। अब वही सब तुम्हें करना है, तुम्हें भी अपने देश की सेवा इसी तरीके से करनी है, अपने बलिदान को बनाए रखना है। मतलब कर चले हम फिदा, यानी कि हमारा जितना कर्तव्य था हम सब कुछ किया, आखिरी दिन तक हमने अपने सीने पे गोलियां खाई और अब हम जा रहे हैं। तो यही इसका मतलब है, कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, यानी कि जान भी और तन भी जो है वो हमने अपने इस देश पर न्यौछावर कर दी है। प्रश्न संख्या दो है, सैनिकों के लड़ने के लिए परिस्थितियां अनुकूल नहीं थी, स्पष्ट कीजिए। यानी कि जो परिस्थितियां जहां युद्ध हो रहा था, भारत चीन की जो जो युद्ध हो रहा था, वो लड़ने के लिए परिस्थितियां अनुकूल नहीं थी। ऐसा क्या था भाई? देखिए पहाड़ पर युद्ध हो रहा था, माइनस में टेम्परेचर था, बहुत ठंडा था, तो इसीलिए परिस्थितियां अनुकूल नहीं थी। तो क्या दिया है, भारत और चीन के बीच हुए इस युद्ध का रणक्षेत्र बना था हिमालय की घाटियां, जहां तापमान इतना कम होता है कि वहां खड़ा रहना भी कठिन होता है। हड्डियां कपा देने वाली ऐसी ही सर्दी में भारतीय सैनिक चीनी सैनिकों का मुंहतोड़ जवाब दे रहे थे, परंतु सर्दी के कारण उनकी सांसें रुकती हुई सी प्रतीत हो रही थी और उनकी नसों का खून जमने की स्थिति तक पहुंच गया था। तो मतलब टेम्परेचर यानी कि तापमान इतना कम था कि हम वहां थोड़ी देर खड़े नहीं रह सकते। खड़े रहे, इतनी ठंडी होती है, इतना तेज हवाएं चलती हैं ठंडी ठंडी कि हमारी हड्डियां, हमारे खून तक जम जाने की जो आशंका बनी रहती है। जरा सी असावधानी तो आदमी वहां पे ऐसे ही ठंड से मर जाए, मगर सैनिक इन परिस्थितियों में भी अपने आप को संभाले हुए चीनी सैनिकों से लड़ रहे थे। इसलिए ये परिस्थितियां बिल्कुल भी विपरीत थी। जहां खड़ा रहना मुश्किल, वहां दूसरे से लड़ना तो बहुत बड़ी बात होती है। प्रश्न संख्या तीन है, सैनिकों ने हिमालय का सिर ना झुकने देने के लिए क्या किया? यानी कि जो सैनिक थे उन्होंने हिमालय का सिर ना झुकने देंगे, उसके लिए क्या किया था? सर कटवा देंगे ना, हम अपने सर कटवा लें लेकिन हिमालय का सर हम झुकने नहीं देंगे। तो भारतीय सैनिकों ने देश प्रेम और राष्ट्रभक्ति की भावना चरम पर थी। उन्हें अपना देश और मातृभूमि प्राणों से भी प्रिय थी। इसकी रक्षा के लिए उन्होंने विपरीत परिस्थितियों की परवाह नहीं की। वे निरंतर आगे ही आगे बढ़ते जा रहे थे। हालात ऐसे थे कि सांसें रुक रही थी और सांस लेना कठिन हो रहा था, रक्त जमता जा रहा था, फिर भी इनकी परवाह किए बिना लड़ते हुए अपना बलिदान दे रहे थे। तो उन भारतीय सैनिकों ने क्या किया था? उन्होंने हिमालय का सिर न झुकने देंगे, यानी कि हिमालय पर किसी दुश्मन का कदम ना पड़े, इसके लिए उन्होंने हर विपरीत परिस्थितियों में लड़ा। ऐसी विपरीत परिस्थितियां जहां खून जम रहा था, सांसें नहीं ले पा रहे थे, लेकिन तब भी उन्होंने सैनिकों से मोर्चा लिया और जो है अपने हिमालय पर जो है किसी भी दुश्मन के कदम नहीं पड़ने दिए और अपने बलिदान तक दे दिए, अर्थात अपने सिर तक कटवा लिए, मगर हिमालय पर किसी दूसरे देश के लोगों का कब्जा नहीं होने दिया। प्रश्न संख्या चार है, मरते मरते रहा बाकपन साथियों के माध्यम से सैनिक देशवासियों को क्या संदेश देना चाहता है? एक लाइन है ना, मरते मरते रहा बाकपन साथियों, तो इस लाइन के माध्यम से सैनिक जो है वो क्या संदेश देना चाह रहा है, क्या चीज बताना चाह रहा है?
तो क्या है, मरते मरते रहा बाकपन साथियों के माध्यम से सैनिक देशवासियों से ये कहना चाहते हैं कि वे शत्रुओं से युद्ध करते हुए अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए पूरे जोश और साहस से युद्ध किया। यानी कि जितना उनके अंदर जोश था, जितना साहस था, उन्होंने बटोर के पूरी तरीके से जो है युद्ध किया। हम मतलब एक परसेंट क्या, हमने हंड्रेड परसेंट ही वन हंड्रेड वन परसेंट जो है जितना हम कर सकते थे हमने सब कुछ किया। उन्होंने अपने मनोबल को गिरने नहीं दिया और सच्चे सैनिक की तरह मातृभूमि के लिए अपना बलिदान दे दिया। कहते हैं ना, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो उन्होंने अपने मन को जो है पूरी तरीके से मन को काबू में किया और इन विपरीत परिस्थितियों में भी सैनिकों से युद्ध करते रहे और अपने बलिदान को दे दिया। क्यों? क्योंकि हम बोलते हैं ना, हम अगर पहले से ही अब हार जा रहे हैं, इतनी ठंडे कैसे जाएंगे, क्या करेंगे, तो यहाँ पर क्या था, उन्होंने अपने आप को पहले मजबूत किया, अपने मन को यानी अपने मनोबल को बढ़ाया और फिर युद्ध किया और चीनी सैनिकों को परास्त किया। वे देशवासियों को यह संदेश देना चाहते हैं कि देशवासी भी इसी तरह साहस से देश की रक्षा करते हुए वीरता की नई गाथा लिखें। कहने का मतलब जैसे उन्होंने अपना बलिदान दे दिया, उसी तरीके से आगे भी सैनिकों जो हैं इसी तरीके से अपने देश की रक्षा करें और अगर उन्हें बलिदान देना पड़े तो उससे भी पीछे नहीं हटे। तो यहाँ पर इस गीत के जो क्वेश्चंस थे हमने आपके लिए प्रस्तुत किए। ये चैप्टर से रिलेटेड हैं लेकिन ये अभी तक हमने नहीं कराए थे। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो हमने इस चैप्टर्स के लिए निकाले हैं। I hope आपके लिए आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। तो चलिए अब देखते हैं इस पार्ट के क्विक रिवीजन की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम पार्ट के सार को समझेंगे और फिर उसके बाद कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी करेंगे। तो पहला जो हमारे पास लघु कथा है वो है गिन्नी का सोना। तो इसमें क्या है, लेखक ने प्रस्तुत पाठ में जो प्रसंग प्रस्तुत किए हैं उनमें पहले प्रसंग यानी गिन्नी का सोना जीवन में ये अपने लिए सुख साधन जुटाने वालों से नहीं बल्कि उन लोगों से परिचित करवाता है जो इस संसार को सबके लिए जीने और रहने योग्य बनाए हुए हैं। गिन्नी का सोना, ये गिन्नी का सोना क्या है अभी आपको बताया जाएगा पार्ट में भी आगे, लेकिन हम आपको बता दें गिन्नी होती है, गिन्नी सॉलिड होती है और इसी से मोस्टली आभूषण बनते हैं। हम्म, तो यहाँ पर जो इस पार्ट में जो हम करने के लिए जा रहे हैं वो है उन लोगों के बारे में जिनकी वजह से ये संसार रहने योग्य है, यानी कि जिनके कर्म जो हैं बहुत अच्छे हैं, जो दूसरों के लिए बहुत अच्छे कार्य करते हैं, ये दुनिया उनकी वजह से रहने। ऐसे तो बहुत से बुरे लोग भरे हुए हैं, बहुत से अच्छे भी भरे हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ दूसरों के लिए ही कार्यरत रहते हैं। ऐसे बहुत से लोग हैं, तो उन्हीं के कुछ के बारे में हम इस पार्ट में भी पढ़ेंगे। तो ऐसे ही लोगों के बारे में हम पढ़ रहे हैं इस पार्ट में।
लेखक कहते हैं कि शुद्ध सोने में और सोने के सिक्के में बहुत अधिक फर्क होता है। जो शुद्ध सोना होता है, यानी कि एकदम प्योर सोना जिसे हम कहते हैं वो, और जो सोने का सिक्का होता है, इन दोनों में फर्क होता है। सोने के सिक्के में थोड़ा सा तांबा मिलाया जाता है, जिस कारण अधिक चमक आ जाती है और ये अधिक और अधिक मजबूत हो जाता है। जो शुद्ध सोना होता है वो ज़्यादा मजबूत नहीं होता, उसकी मजबूती लाने के लिए उसमें थोड़ा सा परसेंट तांबा मिलाया जाता है। तो तांबा मिलाने से उसमें मजबूती तो आती है, लेकिन उसमें थोड़ी सी चमक भी आ जाती है। औरतें अक्सर उन्हीं सोने के सिक्कों के गहने बनवाती हैं। लेखक कहते हैं कि किसी व्यक्ति का जो उच्च चरित्र होता है वह भी शुद्ध सोने की तरह होता है, उसमें कोई मिलावट नहीं होती। तो गहने भी इन्हीं सोने के सिक्के से बनती है। तो यहाँ पर लेखक साथ में और क्या कहते हैं, किसी व्यक्ति का जो उच्च चरित्र होता है, यानी कि बहुत अच्छा चरित्र होता है, वो भी कैसा होता है, शुद्ध सोने की तरह होता है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने चरित्र में तांबा अर्थात मिलावटी व्यवहार मिला देते हैं। यानी तांबे को क्या बताया, मिलावटी व्यवहार। उन्हीं लोगों को सभी लोग व्यवहारिक आदर्शवादी कहकर उनका गुणगान करते हैं। तो जिनके स्वभाव में थोड़ा सा तांबा यानी कि व्यवहार, आदर्श के साथ थोड़ा सा व्यवहार मिल जाता है, तो वो क्या कहलाने लगते हैं, आदर्श व्यवहारवादी व्यक्ति। तो आ, अब इसको हम ऐसे समझेंगे जैसे है तो भाई चरित्र हमारा बड़ा अच्छा, ओके, बहुत अच्छा है, सब कुछ है, लेकिन अगर हम उसमें उसको हम सोशल नहीं करेंगे, हम हम सबसे बातें अच्छी करते हैं, सारे अच्छे कार्य करते हैं, लेकिन अगर मेरा ये व्यवहार समाज के लिए काम नहीं आया तो क्या वो किसी काम का है? अच्छा तो है, बहुत अच्छा है, चमक है, सब कुछ है, सब हमारी वाहवाही भी करते हैं, लेकिन वो इस्तेमाल में कहाँ आ पा रहा है? इस्तेमाल में तो नहीं आ पा रहा है कहीं पे। हम किसी की अच्छाई नहीं कर पा रहे हैं, किसी के लिए अच्छे कार्य नहीं कर पा रहे हैं, समाज के लिए, दुनिया के लिए, संसार के लिए या अपने परिवार वालों के लिए हम कहीं कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। तो वो क्या है, आदर्श तो है, यानी कि शुद्ध सोना तो है, लेकिन अब वो व्यवहार में नहीं है। जब तक हम उसको व्यवहार में नहीं लाएंगे, अर्थात हम दूसरों के लिए अच्छे कार्य नहीं करेंगे, यानी कि उसमें हम थोड़ा सा तांबा नहीं मिला देंगे, तब तक क्या होगा, वो दुनिया की नजर में तो आएगा नहीं, हम दुनिया के लिए कोई अच्छा काम नहीं करेंगे। तो क्या मतलब हुआ यहाँ पर, अच्छा चरित्र यानी कि शुद्ध सोना, और उसको जब हम व्यवहार में ले आते हैं तो वो क्या हो जाता है, हमारा तांबे मिली गिन्नी की तरह हो जाता है। तो वो कहलाता है आदर, आदर्श व्यवहारवादी व्यक्ति। लेखक हम सभी को ये बताना चाहते हैं कि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि वर्णन कभी भी आदर्शों का नहीं होता, बल्कि आपके व्यवहार का होता है, है ना। अब मान लीजिए हम बहुत अच्छे हैं, हम पढ़ने में बहुत अच्छे हैं, स्पोर्ट्स में बहुत अच्छे हैं, सब कुछ है, लेकिन अगर हम किसी से बिहेव ठीक से नहीं करेंगे तो क्या होगा? हमारे घर में गेस्ट आए, हमने उनसे सीधे मुंह बात नहीं करी, कुछ हुआ हमने एकदम झिड़क के जवाब दे दिया, तो क्या होगा आप बताइए? आपके बारे में कोई बात करेगा? कभी बात नहीं करेगा, हमेशा आपकी बुराई करेगा। तो वही चीज यहाँ पर होती है कि आप हर चीज में अच्छे हो तो ये आदर्श तो है, लेकिन आपका व्यवहार भी अच्छा है। हम आदर्शों की बात नहीं करते, हम हमेशा व्यवहार की बात करते हैं। हम कहते हैं अरे वो तो भाई वो बात करने में वो व्यक्ति तो बहुत अच्छा है, लेकिन साथ में पढ़ने में भी बहुत अच्छा है और स्पोर्ट्स में भी बहुत अच्छा है। तो सबसे पहले बात किसकी आई? आपके व्यवहार की आई। तो यहाँ पर बात क्या हो रही है, आपको अगर आपके अच्छे आदर्श हैं तो उन्हें व्यवहार में लाना पहले जरूरी होता है। यदि गांधी जी अपने आदर्शों को महत्व नहीं देते तो पूरा देश उनके साथ हर हर समय कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा ना होता। तो यहाँ पर क्या दिया, उनके आदर्श बहुत अच्छे थे, लेकिन उन्होंने सोचा कि हमारे अपने इन आदर्शों को व्यवहार में लाना चाहिए, इससे दूसरों का भला होगा। और यही व्यवहार जो है लाखों करोड़ों लोग उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो गए थे। जो लोग केवल अपने व्यवहार पर ही ध्यान देते हैं, केवल वैज्ञानिक ढंग से ही सोचते हैं, वे व्यवहारवादी लोग कहे जाते हैं। और ये लोग हमेशा चौकन्ने रहते हैं कि कहीं इनसे कोई ऐसा काम ना हो जाए जिसके कारण इनको हानि उठानी पड़े। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि खुद भी तरक्की करो और अपने साथ साथ दूसरों को भी आगे ए, आगे ले चलो। और ये काम हमेशा से ही आदर्शों को सबसे आगे रखने वाले व्यक्तियों ने किया है। तो ये जो व्यक्ति व्यवहारवादी होते हैं ना, व्यवहारवादी मतलब उनके अच्छे आदर्श हैं और व्यवहारवादी भी हैं वो, तो वो क्या हमेशा चौकन्ने रहते हैं कि उनके उनके व्यवहार से किसी को ठेस नहीं पहुंची। क्यों? क्योंकि हर तरफ तो हमारी तारीफ हो रही है, अब हमसे अगर कोई गलती हो जाएगी तो जाहिर सी बात है कि हमारी बुराई तो होगी ही होगी। तो यहाँ पर वो हमेशा चौकन्ने रहते हैं कि हम हमारे द्वारा कोई भी गलत कार्य नहीं घटित हो। तो अब ये व्यवहारवादी व्यक्तियों का क्या कार्य होता है, हम तो आगे चले ही चले, मगर हमारे साथ जो है और भी लोग आगे चलें, क्योंकि हमारी उन्नति हो साथ साथ औरों की उन्नति हो, औरों की उन्नति होगी, समाज की उन्नति होगी, देश की उन्नति होगी, तो सभी को फायदा होगा। हमारे समाज में अगर हमेशा रहने वाले कई मूल्य बचे हैं तो सिर्फ आदर्शवादी लोगों के कारण ही बचे हैं। तो ऐसे बहुत सारे आदर्शवादी लोग हैं, बहुत सारे आदर्श हैं जिनके जिनकी वजह से ये समाज में आज भी अच्छाई और आदर्श टिके हुए हैं। आप कभी भी कहीं पे भी निकलेंगे तो आप हर जगह देखेंगे कि समाज का कल्याण करने वाले आपको बहुत से लोग मिलेंगे। कभी आप कहीं देखेंगे कि स्ट्रीट डॉग्स को क्या कहते हैं, फूडिंग कराने के लिए बहुत से लोग मिल जाते हैं। कोई अभी कभी देखेंगे गार्डन में बहुत कहीं किसी ने कचरा डाल दिया है तो आप बहुत से लोगों को वो कचरा उठाते हुए, अच्छे अच्छे लोगों को कचरा उठाते हुए देखेंगे कि वो उन सारे कचरे को कलेक्ट करके डस्टबिन में डाल रहे हैं।
तो ये सब क्या है? आप अगर अच्छे हो तो ही तो वो अच्छाई आपके बाहर आ रही है। तो कहने का मतलब है आप अच्छे हो, ये सिर्फ अपने तक नहीं रखो, उसको निकाल के बाहर लेकर आओ, व्यवहार में लेकर आओ। जैसे कि सोना शुद्ध होता है, बहुत प्योर होता है, बहुत प्रीशियस होता है, महंगा भी होता है, कॉस्टली भी, तो मगर उसको हम व्यवहार में नहीं ला सकते। शुद्ध सोने को जब तक हम व्यवहार में नहीं लाते, मतलब जब तक उसमें हम तांबा मिलाते नहीं हैं, उसमें मजबूती नहीं आती, हम उसके आभूषण तक नहीं बना सकते। वो सोना शुद्ध है, अच्छा है, लेकिन वो प्योरिटी में भी है लेकिन मजबूती में नहीं होता। तो मजबूती करने के लिए उसमें तांबा मिलाते हैं। उसी तरीके से व्यवहार भी होता है। तो इस पार्ट, इस छोटी सी कथा के जरिए हमने जाना कि गिन्नी का सोना क्या होता है। अब हमारे पास में आएगा हमारी दूसरी कथा, वो है झेन की देन। अब ये क्या चीज़ है, चलिए देखते हैं। दूसरा प्रसंग है झेन की देन। बौद्ध दर्शन में वर्णित ध्यान को उस पद्धति की याद दिलाता है जिसके कारण जापान के लोग आज भी व्यवस्थम दिन भर के कामों के बीच भी कुछ चैन भरे या सुकून के पल हासिल कर लेते हैं। तो यहाँ जो हम देख रहे हैं ना, जो ये कथा हम पढ़ने जा रहे हैं, इसको हम छोटे से चीज़ में भी आपको समझाते हैं। आजकल की लाइफ बहुत फास्ट हो गई है। हम लगातार लगातार हमारा दिमाग कहीं ना कहीं किसी ना किसी काम में लगा रहता है। सुबह उठो, जल्दी स्कूल जाने की जल्दी रहती है हमको, फटाफट तैयार होना है, सब करना है, वहाँ पहुँचे, एक के बाद एक क्लासेस हैं, पीरियड है, हमको एक के बाद एक एक सारी क्लासेस लेनी है। वहाँ से लौट के आओ, फटाफट खाना खाओ, मुश्किल से आधा घंटा रुको, फिर कोचिंग जाओ, कोचिंग में पढ़ो, कोचिंग से पढ़ के आओ, रात में देर हो जाती है तो फिर आओ लौट के हमको होमवर्क करना है, होमवर्क करने के बाद फिर खाना वाना खाओ, सो जाओ, फिर नेक्स्ट डे की तैयारी। मतलब लगातार दिमाग जो है स्ट्रेस में रहता है। हम फटाफट, मतलब एकदम व्यस्ततम लाइफ होती चली जा रही है कि सुकून कहीं नहीं मिलता। तो यहाँ पर जापान की एक पद्धति को के सामने हमें समझाया गया है कि किस तरीके से हमारी व्यस्ततम लाइफ में भी हम थोड़ा सा समय निकाल के कैसे वहाँ पर एक ट्रीटमेंट किया जाता है, उसके बारे में लेखक खुद गए थे उस जगह, उन्होंने वहाँ का वर्णन किया है। तो क्या बताया उन्होंने, जापान के लोग आज भी अपनी व्यस्ततम दिन भर के कामों के बीच कुछ चैन भरे या सुकून के पल हासिल कर लेते हैं। लेखक ने जब अपने जापानी मित्र से वहां की सबसे खतरनाक बीमारी के बारे में पूछा तो उसने कहा, जापान के लोगों को सबसे अधिक मानसिक बीमारी का शिकार होना पड़ता है। तो लेखक जब गए जापान, वहां पे अपने मित्र से पूछा कि भाई यहाँ की सबसे भयंकर बीमारी क्या है, तो उन्होंने बोला कि यहाँ पे लोगों को मानसिक बीमारी बहुत ज़्यादा होती है। मानसिक मतलब मन की बीमारी, यानी कि दिमाग और मन तो हमारा कनेक्टेड है, तो दिमाग जो है ना उसकी बीमारी ज़्यादा हो जाती है।
लेखक ने इस मानसिक बीमारी की वजह पूछने पर लेखक के मित्र ने उत्तर दिया कि उनके जीवन में तेजी ही औरों से अधिक है। जापान में कोई आराम से नहीं चलता बल्कि दौड़ता है, अर्थात सब एक दूसरे से आगे जाने की सोच रखते हैं। तो उन्होंने बोला कि जापान के जो लोग हैं ना, उनका जीवन बाकी लोगों से कहीं ज़्यादा तेज चलता है। क्यों? क्योंकि उनके अंदर होड़ है कि हम चलें, हम, हम, कोई हमसे इतना चल रहा है, हम इनसे और आगे चलेंगे, और आगे, मतलब हमें सबसे आगे निकलना है। और ये व्यवस्था जो दौड़ होती है ना, यही क्या है, इनको मानसिक बीमारी का शिकार बना देती, क्योंकि अब दौड़ की वजह से दिमाग हमारा हमेशा सक्रिय रहता है, उसको सुकून तो मिलता नहीं, और उसके कारण क्या होता है, वो आगे बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है और काम करता रहेगा, करता रहेगा। तो भाई दिमाग भी एक लिमिट होती है, कहीं जाकर थकेगा ना, तब उस समय जब वो थकने की कगार पे आ जाता है तो ये मानसिक बीमारी की चपेट में आ जाते हैं। कोई भी व्यक्ति आराम से बात नहीं करता, वे लोग केवल काम की ही बात करते हैं, मतलब कोई भी अपनी सोशल लाइफ नहीं, बस काम की बात करो और कुछ नहीं करना। जापान के लोग अमेरिका से प्रतियोगिता में लग गए, जिसके कारण एक महीने में पूरा होने वाला काम एक दिन में ही खत्म करने की कोशिश करने लगे। तो जापानीज जो हैं वो क्या करने लगे, वो अमेरिकन से जो है कंपटीशन करने लगे। उस कंपटीशन के जरिए क्या हुआ, जो एक महीने का काम था वो एक दिन में निपटाना चाह रहे। अब देखिए, एक महीने का काम एक दिन में निपटाना आसान काम है। अब वो क्या कर रहे थे, वो एक महीने का काम जो है एक दिन में निपटाए, तो जाहिर सी बात है किसी को भी स्ट्रेस होगा। यही कारण है कि जापान के लोगों में मानसिक बीमारी फैल गई है। तो यानी कि इतनी जल्दी काम करने के कारण इन लोगों में मानसिक बीमारी फैली है। लेखक कहते हैं एक शाम को उनका जापानी दोस्त उन्हें चा नो यू अर्थात जापान के चाय पीने के लिए विशेष आयोजन में ले गया। तो अब ये जो एक आयोजन था ये वहां के लोगों के थके हुए मन को, दिमाग को आराम देने के लिए एक ट्रीटमेंट टाइप का था, चाय पीने का समारोह। इस समारोह के जरिए क्या होता है, इन लोगों की मानसिक जो गतिशीलता होती है वो शिथिलता में बदलने लगती है, मतलब धीरे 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 शांत होने लगता है। कैसे होता है ये देखते हैं अभी आगे। लेखक उनका, उनका मित्र चाय पीने के आयोजन के लिए जहां गए थे वहां एक छह मंजिला इमारत थी, यानी कि क्या कहते हैं, एक मल्टी बिल्डिंग, बिल्डिंग थी जो सिक्स फ्लोर्स की थी। उनकी, उसकी छत पर एक सरकने वाली दीवार थी, जिसको हम स्लाइडिंग्स बोलते हैं ना, स्लाइड, स्लाइड करके दीवार ले जाते हैं इधर से उधर। तो सरकने वाली दीवार का तात्पर्य होता है कि वहां पे स्लाइडर्स लगे हुए थे कि आप ऐसे खिसका दो, उसके अंदर आ जाइए एक रूम है, इस तरीके से।
जिस पर चित्रकारी की गई थी और पत्तों की एक कुटिया बनी हुई थी। यानी कि उसमें जब दीवार से अंदर गए तो वहां दीवारों पर चित्रकारी की हुई थी और पत्तों से बनी हुई थी, मतलब आपको नेचुरल लाइफ फील कराने के लिए वहां पे प्राकृतिक माहौल बनाया गया था। जिसमें जमीन पर चटाई बिछी हुई थी, मतलब एक मैट बिछा हुआ था, जो बांस की चटाई बनती है ना वो बिछी हुई थी, जिसको बोलते हैं मैट भी बोलते हैं। उसके बाहर बेडौल सा मिट्टी का एक पानी भरा हुआ बर्तन रखा था। बाहर कैसा एक बर्तन रखा था। लेखक और उनके मित्र ने उस पानी में हाथ पांव धोकर अंदर गए। अंदर चाय देने वाला एक व्यक्ति था। अंदर जब ये लोग पहुंचे तो एक व्यक्ति था जो उनको चाय सर्व करता, जैसे वेटर्स वगैरह होते हैं ना, उसी तरह वहां पर वो एक व्यक्ति था जो चाय को सर्व करता, जिसे चानीज कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है? चानीज कहा जाता है। उन्हें देखकर वह खड़ा हो गया। जैसे ही लेखक और उनके मित्र आगे पहुंचे, उनको देखते ही वो वहां पर खड़ा हो गया। कमर झुकाकर उसने प्रणाम किया। अब जापानीज में कैसे ऐसे करके कमर झुका के प्रणाम करते हैं ना, तो वैसे ही उन्होंने प्रणाम किया और बैठने की जगह दिखाई और कहा कि बैठ जाइए। अंगीठी को जलाया और उस पर चाय बनाने वाला बर्तन रख दिया। वहीं पर चाय बनाने का थोड़ा सा प्रबंध था उसी कमरे में अलग से, तो वहां पर आग जलाई, उसके ऊपर चाय बनाने का बर्तन रख दिया। वह साथ वाले कमरे में गया और कुछ बर्तन लेकर आया, फिर तौलिए से बर्तन साफ किए, चाय का बर्तन वहां पे चढ़ा दिया। फिर बगल के एक रूम में गया, वहां से चाय के बर्तन, अब चाय किसमें कप प्लेट्स में पी जाती है, तो उसी तरीके के बर्तन वहां पे चाइनीज वाले वो लेकर आया। ये सारा काम उस व्यक्ति ने बड़े ही सलीके से पूरा किया, मतलब बड़े ही सोफिस्टिकेटेड ढंग से वो सारे काम कर रहा था। और उसकी हर एक मुद्रा या काम करने के ढंग से लगता था कि जैसे जय जयवंती जय जयवंती ये नाम के राग की धुन गूंज रही हो, मतलब बहुत ही स्लो सुकून पहुंचाने वाली एक धुन बज रही हो। उस जगह का वातावरण इतना अधिक शांत था कि चाय बनाने वाले बर्तन में उबलते हुए पानी की आवाजें तक सुनाई दे रही थी। तो वहां इतना सन्नाटा था, तो जो बॉइलिंग वाटर की बुड़बुड़ बुड़बुड़ करके आवाज आती है ना, वो आवाज भी उनको वहां पर साफ सुनाई दे रही थी। लेखक कहते हैं कि चाय बनाने वाले ने चाय तैयार की और फिर उन प्यालों को लेखक और उनके मित्रों के सामने रख दिया। चाय बनाई, प्यालों में सर्व करी और लेखक और उनके मित्र के सामने रख दिया। जापान में इस चाय समारोह की सबसे खास बात शांति होती है, इसलिए वहां तीन से ज्यादा व्यक्तियों को नहीं को नहीं माना जाता। मतलब शांति मेन है, क्योंकि वहां पे सब अपने क्या कहते हैं स्ट्रेस को दूर करने के लिए जा रहे हैं, तो वहां पे शांत होना जरूरी है। और इस स्ट्रेस के लिए कम करने के लिए क्या है, वहां तीन लोगों से ज्यादा नहीं होने चाहिए, मतलब दो लोग तो चाय पीने वाले और एक चाय बनाने वाला, इससे ज्यादा लोग वहां पर जो है अंदर नहीं रह सकते एक रूम के अंदर।
वे करीब डेढ़ घंटे तक प्यालों से चाय को धीरे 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 पीते रहे। पहले 10-15 मिनट तो लेखक को बहुत परेशानी हुई, लेकिन धीरे धीरे लेखक ने महसूस किया कि उनके दिमाग की रफ्तार कम होने लगी है और कुछ समय बाद तो लगा कि दिमाग बिल्कुल बंद हो गया है। तो अब क्या हुआ, प्याले थे मात्र इतने से, ठीक है, जरा सी, इसमें कितनी सी चाय होगी, मुश्किल से मात्र हम लोग को दो या तीन मिनट भी नहीं लगेगा उस चाय को खत्म करने के लिए, लेकिन इन लोगों ने करीबन डेढ़ घंटे तक इसकी चाय पी। अब इसको पीने का प्रोसीजर प्रोसीजर ये था कि आपको बहुत धीमे पीना है, बहुत ही ज्यादा धीमे, दस पंद्रह, मतलब आप मान लीजिए पंद्रह मिनट में आपको एक सिप लेना है। और इतना पहले तो शुरू शुरू में इतनी धीमी चाय पीने में तो बहुत ही मुश्किल हुई उनको, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने महसूस किया कि ये जो स्लो प्रोसीजर चल रहा है इसका काम है कि हमारी मानसिक गति की रफ्तार को कम करना, जिसके लिए वहां पर लोग आते हैं। तो धीरे धीरे करके क्या हुआ, उसकी मानसिक रफ्तार कम हुई और धीरे धीरे उन्होंने महसूस किया कि उनका दिमाग एकदम शांत हो गया, क्योंकि आसपास किसी तरह का कुछ भी नहीं था कि कोई शोर हो कुछ हो, और चाय भी बहुत ही स्लो प्रोसीजर में पी जा रही थी। तो यहाँ पर इस पार्ट में जो दो कथाएं दी हुई थी हमने आपको दोनों ही समझाई। अब इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को हम यहाँ पर देखेंगे। प्रश्न संख्या एक है हमारी, शुद्ध सोने का उपयोग कम किया जाता है क्यों? जो शुद्ध सोना है उसका प्रयोग क्यों कम किया जाता है, कारण क्यों? क्योंकि वो ज्यादा मजबूत नहीं होता, उसके आभूषण नहीं बन सकते। भाई आभूषण अगर बनेंगे तो वो जल्दी ही टूट जाएंगे, इसलिए तो नहीं बनता है, तो इसलिए कम होता है। तो यहाँ पर क्या दिया है, शुद्ध सोना मिलावट रहित होता है, उसमें किसी भी तरह की मिलावट नहीं होती, इसमें किसी अन्य धातु की मिलावट नहीं होती है, ये नरम लचीला तथा कठोर होता है, इसमें चमक भी कम होती है, इसकी शुद्धता 24 कैरेट होती है तथा इसमें आभूषण नहीं बनाए जाते। आप कभी भी कहीं पे भी आप अगर न्यूज़पेपर में भी देखोगे तो आप देखोगे कि सोने की कई कैटेगरीज होती हैं, 24 कैरेट, 22 कैरेट, हाँ 20 कैरेट, तो कई तरीके की कैरेट आती है। तो इसमें क्या है, जो 24 कैरेट होता है ये पूरी तरीके से प्योर सोना माना जाता है। उसके नीचे क्या आता है, उसके नीचे आता है 22 कैरेट। तो 22 कैरेट के ही आभूषण बनते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें मिलावट होती है और इनमें मिलावट के कारण मजबूती आ जाती है। क्वेश्चन नंबर टू है, गिन्नी के सोने का अधिक उपयोग क्यों किया जाता है? शुद्ध सोने का क्यों नहीं किया जाता हमने देख लिया, मगर गिन्नी सोने का क्यों किया जाता है? क्योंकि उसमें मिलावट हो जाती है और वो मजबूती प्राप्त कर लेता है, इसलिए उसका प्रयोग ज्यादा किया जाता है। गिन्नी का सोना शुद्ध होने से अलग होता है, इसमें कुछ अंश तक तांबे की मिलावट होती है जिससे यह अधिक चमकदार और मजबूत बन जाता है। इनकी शुद्धता 24 कैरेट होती है, सॉरी 22 कैरेट होती है और इसका प्रयोग आभूषण बनाने के लिए किया जाता है। हमने आपको अभी बताया था कि 22 कैरेट से आभूषण बनाए जाते हैं, क्यों? क्योंकि इनमें थोड़ी मिलावट कर दी जाती है।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, टी सेरेमनी की चाय का लेखक पर क्या असर हुआ? जो टी सेरेमनी में ये गए थे उस पे लेखक के साथ को के ऊपर क्या असर हुआ, ये चीज क्या थी? टी सेरेमनी में चाय पीते समय लेखक पहले 10-15 मिनट उलझन में पड़ा, फिर उसके दिमाग की रफ्तार धीमी होने लगी जो कुछ देर में ही बंद सी हो गई। अब उसे सन्नाटा भी सुनाई देने लगा। उसे लगा कि वह अनंत काल में जी रहा है। मतलब धीरे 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 उनकी दिमाग की गति एकदम शांत हो गई और जैसे लगा कि वो एक शून्य पे आकर रुक गए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, जीना इसी का नाम लेखक ने ऐसा किस स्थिति को कहा है? किस स्थिति के बारे में लेखक ने बात करी है? जीना इसी का नाम लेखक ने ऐसा उस स्थिति लिए कहा है जब वह भूतकाल और भविष्यकाल दोनों को मिथ्या मान उन्हें भूल बैठा था। कहने का मतलब है कि पास्ट प्रेजेंट सब कुछ वो भूल गया था, क्योंकि एकदम वो शून्य स्थिति में आ गए थे। तो उन्होंने वही स्थिति के लिए जीना इसी का नाम कहा। उनके सामने जो वर्तमान था उसी को उन्होंने सच मान लिया था। टी सेरेमनी में चाय पीते पीते उनके दिमाग से दोनों काल उड़ गए थे। वह अनंत काल जितने विस्तृत वर्तमान में जी रहे थे। यानी कि जो आपका फ्यूचर है वो और जो पास्ट है वो दोनों ही भूल चुके थे। जो प्रेजेंट था वो सिर्फ उसी को महसूस कर रहे थे, मगर वो भी इतना लंबा था कि वो उसको पूरी तरह एंजॉय कर रहे थे, पूरा पीसफुल था। तो अब जब हम आ, हमारे लिए भाई पास्ट और फ्यूचर कुछ नहीं होता, जो है वो प्रेजेंट है, क्योंकि भाई पास्ट में जो बीत चुका उसको हम सही नहीं कर सकते और फ्यूचर में जो आने वाला है उसे हमें पता नहीं है। तो जीना क्या है, हमें प्रेजेंट जीना है, इसलिए प्रेजेंट जिए, उसको ही वो बहुत ही अच्छे से एंजॉय कर रहे थे और उसी पल के लिए उन्होंने बोला जीना इसी का नाम है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, लेखक के मित्र के अनुसार जापानी किस रोग से पीड़ित हैं और क्यों? कौन से रोग से पीड़ित थे? वो मानसिक बीमारी से पीड़ित थे। क्यों? क्योंकि उनके जीवन में रफ्तार बहुत अधिक थी, क्या कहते हैं, प्रतियोगिता प्रतिस्पर्धा के कारण वो बहुत ही तेज रफ्तार से कार्य करते थे, इसीलिए वो मानसिक स्थिति पीड़ित हो गए। भाई एक महीने का कार्य वो एक दिन के अंदर कंप्लीट कर रहे थे। लेखक के मित्र के अनुसार जापानी मानसिक रुग्णता से पीड़ित थे। ए, इसका कारण उनकी असीमित आकांक्षाएं, उनको पूरा करने के लिए किया गया भागम भाग भरा प्रयास, महीने का काम एक दिन में करने की चेष्टा, अमेरिका जैसे विकसित राष्ट्र से प्रतिस्पर्धा आदि। तो ये सारे कारण थे। उनके एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा थे, प्रतियोगिता बहुत ज्यादा थी, वो ऐसी चीज एक्सपेक्ट कर रहे थे जिसके लिए उन्हें बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ रही थी। ये एक छोटा सा क्विक रिवीजन है इस चैप्टर का। तो चलिए शुरू करते हैं।
kartoos पाठ सात। प्रस्तुत पाठ में एक ऐसे ए, अपनी जान पर खेल जाने वाले शूरवीर के कारनामों का वर्णन किया गया है जिसका केवल एक ही लक्ष्य था, अंग्रेजों को देश से बाहर निकालना। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने चार व्यक्तियों का वर्णन किया। हमने बोला था ना चार पात्र हैं, ये एकांकी है तो इसमें कितने लोग हैं? चार पात्र हैं। तो इसमें एक ऐसे वीर का वर्णन है जो अंग्रेजों को बस यहां से बाहर निकाल देना चाहता है। तो कौन कौन है वो चार पात्र? कर्नल, लेफ्टिनेंट, सिपाही और सवार। ये सिर्फ चार पात्र इस पूरे एकांकी में हैं। कर्नल और लेफ्टिनेंट आपस में वजीर अली के कारनामों की बात करते हुए कहते हैं, वजीर अली ने अंग्रेजों की नाक में दम कर रखा है और उसको देखकर उन्हें रॉबिन हुड की याद आ जाती है। फिर कर्नल लेफ्टिनेंट को सादत अली यानी वजीर अली के चाचा के बारे में बताता है। तो अब क्या है, कर्नल और लेफ्टिनेंट आपस में बात कर रहे हैं। एक खेमा लगा हुआ है जंगल में, आपको पहले बता दें जंगल है, जंगल में वजीर अली को पकड़ने के लिए जो है अंग्रेज सिपाहियों ने वहां पर एक खेमा डाल रखा है, पड़ाव डाल रखा है। उसी खेमे में जो है लेफ्टिनेंट और कर्नल आपस में बात कर रहे हैं कि हम यहाँ पर वजीर अली को पकड़ने के बारे में, अब वजीर अली के बारे में उसके ऐसे ऐसे कारनामे हैं, देखकर उन्हें किसकी याद आती है? रॉबिन हुड की। रॉबिन हुड के बारे में आप सभी जानते होंगे, तो उसी तरीके से वजीर अली था। अब जब बात कर रहे होते हैं तो उसी बीच में जो है लेफ्टिनेंट को क्या कहते हैं, कर्नल जो है वो लेफ्टिनेंट को शहादत शहादत अली के बारे में बताता। शहादत अली कौन? वजीर अली का चाचा, कि किस तरह से वजीर अली के पैदा होने से दुखी था और अंग्रेजों का मित्र बन गया था। अब क्या था, वजीर अली का जो चाचा था वो पूरी सत्ता हथिया लेना चाहता था, लेकिन क्यों तब तक उसके भाई की कोई औलाद नहीं थी तो उसे लग रहा था कि सारी सत्ता मेरे पास में आएगी। लेकिन जब वजीर अली का जन्म होता है तो इससे शहादत अली बहुत दुखी हो जाता है और जो है अंग्रेजों का मित्र बन जाता है। अवध के सिंहासन पर बने रहने के लिए उसने अंग्रेजों को अपनी आधी दौलत और दस लाख रुपए दिए थे। तो क्या मतलब दिया था, वो अवध के सिंहासन पे उसके भाई बैठे हुए थे, यानी कि वजीर अली के पिताजी। अब वो चाहते थे कि अवध शहादत अली यानी उसका चाचा चाहता था कि वो सिंहासन उसे मिल जाए, तो उसके लिए उसने अंग्रेजों को अपनी आधी दौलत दे दी और उसके ऊपर दस लाख रुपए और दिए। लेफ्टिनेंट को जब पता चलता है कि हिंदुस्तान में बहुत से राजा, बादशाह और नवाब अफगानिस्तान के नवाब को दिल्ली पर हमला करने के लिए आमंत्रित कर रहे हैं, तो लेफ्टिनेंट की बातों में हामी भरते हुए कर्नल कहता है कि अगर ऐसा हुआ तो कंपनी ने जो कुछ हिंदुस्तान में हासिल किया है वह सब कुछ गंवाना पड़ेगा। तो अब क्या है, हिंदुस्तान में अंग्रेजों की बहुत अच्छी पैठ हो चुकी थी। अब वो यहाँ से, भाई यहाँ से इनको बहुत धन दौलत सब कुछ अच्छे से मिला था।
अब जो नवाब, यहाँ के जो नवाब, राजा, बादशाह जो भी थे, वो अब ये चाहते थे कि अंग्रेज यहाँ से चले जाएं। अब अंग्रेजों को भगाने के लिए उन्होंने अफगानिस्तान से मदद मांगी। अफगानिस्तान अगर यहाँ पे आके उनकी मदद करता तो हिंदुस्तानियों को यहाँ पे सब कुछ छोड़कर जाना पड़ता। तो अब जो लोग भी अफगानिस्तान के से मदद के लिए गुहार कर रहे थे, उन सभी के ऊपर आक्रमण करके उनको अपने कब्जे में कर लेने का काम जो है अंग्रेज सरकार ने शुरू किया था, जिसमें वजीर अली भी एक था। वजीर अली भी वो चाहता था कि अफगानिस्तान से मदद चाह रहा था कि अंग्रेजों को यहाँ से निकालकर बाहर किया जाए। कर्नल की बातों को सुनकर लेफ्टिनेंट कर्नल से कहता है, वजीर अली की आजादी अंग्रेजों के लिए खतरा है। यानी कि वजीर अली जब तक आजाद घूम रहा है तब तक अंग्रेज खतरे में है। क्यों? क्योंकि वह कुछ ना कुछ ऐसा करता रहेगा जिससे लोगों को मुश्किल होती रहेगी। लोगों मतलब अंग्रेजों को मुश्किल होती रहेगी। इसीलिए अंग्रेजों को किसी भी तरह वजीर अली को गिरफ्तार करना ही चाहिए। कर्नल कहता है कि तभी तो वह अपनी पूरी फौज को लेकर उसका पीछा कर रहा है और वजीर अली उनको सालों से धोखा दे रहा है। यानी कि कर्नल बहुत टाइम से उनका पीछा कर रहा है और जो है वजीर अली उन्हें हर बार चकमा देकर निकल जाता है, हर बार चकमा देकर निकल जाता है। वजीर अली बहुत ही बहादुर आदमी है। वजीर अली ने कंपनी के एक वकील की हत्या भी की थी, यानी कि कंपनी का एक वकील था जिसकी हत्या वजीर अली ने कर दी थी। कर्नल ने ये हत्या की घटना का वर्णन करते हुए कहा, वजीर अली को उसके पद से हटाने के बाद अंग्रेजों ने वजीर अली को बनारस भेज दिया था। यानी कि अवध के सिंहासन पे उसको मिल गया था उसके पिता के बाद में, लेकिन अंग्रेजों ने वो पद किसको दिला दिया? शहादत अली को। तो वजीर अली को उसके पद से हटा दिया गया। अब पद से हटाने के बाद उसे कहां भेज दिया गया? बनारस भेज दिया गया। कुछ महीनों के बाद गवर्नर जनरल वजीर अली को कलकत्ता बुलाने लगे। यानी कि पहले तो भाई बनारस में बात हो जाती थी, लेकिन अब उनको घड़ी घड़ी वो हमेशा उसको वजीर अली को कहाँ बुला लेते थे? कलकत्ता, यानी कि कोलकाता बुला लेते थे। वजीर अली ने कंपनी के वकील से शिकायत की कि गवर्नर जनरल उसे कलकत्ता बुला रहा है। वकील ने वजीर अली की शिकायत पर कोई गौर नहीं किया और उल्टा वजीर अली को बुरा भला कहने लगा। वजीर अली के दिल में तो पहले से ही अंग्रेजों के खिलाफ नफरत कूट कूट कर भरी हुई थी और वकील के इस तरह व्यवहार से वजीर अली को गुस्सा दिला दिया और उसने चाकू से वही वकील की हत्या कर दी। अब भाई देखिए, वो क्या था? अंग्रेजों का वकील था, वहां पोस्टेड था। अब बनारस से बार बार कोलकाता बुलाए जाने से वजीर अली बहुत खफा था, तो उसकी उसने ये शिकायत किससे करी? वकील से करी कि भाई हमें बार बार गवर्नर जनरल क्यों कोलकाता बुला रहे हैं, हमको परेशानी होती है। तो अब वकील ने उनकी ये बात नहीं सुनी, ध्यान नहीं दिया, बल्कि उल्टा वजीर अली को ही चार पांच बातें उल्टी सीधी सुना दी। अब वजीर अली पहले ही अंग्रेजों से खफा था, उसको और गुस्सा आ गया। अब उसने गुस्से में क्या किया, चाकू निकाला और वहीं वहीं वकील की हत्या कर दी।
कर्नल लेफ्टिनेंट को समझाता है कि वजीर अली किसी भी तरह नेपाल पहुंचना चाहता है। वहां पहुंचकर उसकी योजना है कि वह अफगानिस्तान का हिंदुस्तान पर हमले का इंतजार करेगा, अपनी ताकत को बढ़ाएगा, शहादत अली को सिंहासन से हटाकर खुद अवध पर कब्जा करेगा और अंग्रेजों को हिंदुस्तान से निकालेगा। अब यहाँ पर बताते हैं, कौन बता रहा है, कर्नल जो है वो लेफ्टिनेंट को बता रहा है कि वजीर अली जो इस तरह आजाद घूम रहा है ये हम सभी के लिए खतरा है। कारण क्या है, वो नेपाल पहुंचना चाहता है, वो नेपाल पहुंच जाएगा, वहां सुरक्षित हो जाएगा और जब तक अफगानिस्तान हिंदुस्तान पे हमला करेगा जिस समय वो उसका इंतजार कर रहा है, वो करेगा, उसी समय जो है वजीर अली अवध का सिंहासन शहादत अली से ले लेगा और अंग्रेजों को यहाँ से निकालने की कोशिश करेगा अफगानिस्तान के साथ मिलकर। ये चीजें उन्होंने बताई। अंग्रेजी फौज और नवाब शहादत अली खां के सिपाही बहुत सख्ती से वजीर अली का पीछा कर रहे हैं। तो मतलब अंग्रेज भी कर रहे हैं और शहादत अली के जो सिपाही हैं वो भी वजीर अली को तलाश रहे हैं। अंग्रेजी फौज को पूरी जानकारी है वजीर अली ये जंगलों में कहीं छुपा है। तो अंग्रेजों को ये पता था कि ये जो वजीर अली है जिस जंगल में ये लोग आए हुए हैं वहां पर वो छिपा हुआ है। लेफ्टिनेंट कहता है कि घोड़े पर सवार आदमी सीधा अंग्रेजों के तंबू की ओर आता मालूम हो रहा है। अब ये लोग बातें ही कर रहे थे इतनी दूर में, एक जो है घोड़े का सवार इनको बहुत दूर से तंबू की तरफ आता हुआ दिखाई दिया। लेफ्टिनेंट जो है वो कर्नल को बताता है। घोड़े के टापों की आवाज सुनकर नजदीक आकर रुक जाती है। घोड़े टबक टबक आवाज आती है ना घोड़े की, अब वो आते आते तंबू के पास रुक जाती है। सिपाही अंदर आकर कर्नल से कहता है कि वह सवार उनसे मिलना चाहता है। अब क्या है, बाहर तो वो रुक गया, बाहर सिपाही खड़ा था अंग्रेजों सिपाही का, तो वो जो सवार उतरा था घोड़े से वो सिर्फ किससे मिलना चाहता था, कर्नल से मिलना चाहता था। तो सिपाही क्या होता है, वो तंबू के अंदर आता है, कर्नल से बोलता है कि वो जो सवार आया है वो आपसे मिलना चाहता है। वह कर्नल सिपाही से उस सवार को अंदर लाने के लिए कहता है। कर्नल कहता है ठीक है अच्छा, उस सिपाही को अंदर ले आओ। कर्नल सवार, सवार से आने का कारण पूछता है। कर्नल उस सवार से पूछता है कि तुम यहाँ पर क्यों आए हो। सवार कर्नल से कुछ कारतूस मांगता है। जो सवार आया था वो क्या कहता है कि मुझे कुछ कारतूस चाहिए, और कहता है कि वह वजीर अली को गिरफ्तार करना चाहता है। कह रहा है कि मेरे पास कारतूस कम पड़ गए हैं, आप मुझे दे दीजिए, मैं वजीर अली को गिरफ्तार करना चाहता हूं, इसीलिए कारतूस लेने के लिए यहाँ पर आया हूं। यह सुनकर कर्नल सवार को दस कारतूस दे देता है। जब भाई वजीर अली का नाम सुनता है कि भाई सवार कारतूस वजीर अली का पीछा कर रहा है, तो वो जो है कर्नल तुरंत उस सिपाही को जो है वो दस कारतूस दे देता है। और जब सवार से नाम पूछता है तो सवार अपना नाम वजीर अली बताता है। अब जब वो कारतूस लेकर जाने लगता है तो कर्नल उससे पूछता है भाई तुम्हारा नाम क्या है, तो कब वो अब उससे झूठ नहीं बोलता है, वो सवार कहता है मेरा नाम वजीर अली है। यानी कि वजीर अली खुद उनके सामने मौजूद था, उनसे कारतूस लेकर जा रहा था।
और कहता है कि कर्नल ने उसे कारतूस दिए इसलिए वह उसकी जान को बख्श रहा है। और साथ ही वजीर अली क्या कहता है कि मेरा नाम वजीर अली है और मैं आपकी जान बख्श रहा हूं। कर्नल से बोलता है कि मैं आपकी जान नहीं लूंगा, इसके कारण ये है क्योंकि आपने मुझे कारतूस दिए हैं। इतना कहकर वजीर अली बाहर चला जाता है। घोड़ों के टापों की आवाज से लगता है कि वह दूर चला गया। बाहर जाता है, घोड़ों घोड़े पे बैठता है और दूर जैसे जैसे आवाज जैसे लगता है दूर, यानी कि बहुत दूर निकल गया। इतने में लेफ्टिनेंट अंदर आता है और कर्नल से पूछता है कि वह सवार कौन था। लेफ्टिनेंट आके अंदर पूछता है कि सब, सर वो सवार कौन था। कर्नल अपने आप से कहता है वह एक सिपाही था जो अपनी जान की परवाह नहीं करता है और आज ये कर्नल ने खुद देख लिया। तो वो अपने आप में ही बोलता है कि वो एक सिपाही था जो अपने आप अपनी जान की फिक्र नहीं करता है। ये बात खुद आज कर्नल ने देख ली। तो कर्नल अभी तक जिसकी बातें कर रहा था, सुन रहा था, आज खुद साक्षात वो व्यक्ति उसके सामने था। उसकी बहादुरी के किस्से जो आज तक सुनता आया था उसी में से एक किस्सा उसके साथ भी घटित हो गया था। ये चीज उसने खुद महसूस करी। तो आज वो ये समझ गया कि वजीर अली वाकई में बहुत ही बहादुर व्यक्ति है। तो ये एक एकांकी था और यहाँ पर पर्दा गिर जाता है और ये एकांकी पूर्ण हो जाती है। तो ये एक एकांकी थी जिसे हमने आपको एक सार के रूप में यहाँ पर समझाई। अब इसी पार्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स हैं हमारे पास में, देखते हैं। पहला प्रश्न है, वजीर अली कौन था, अंग्रेज उसे क्यों पकड़ना चाहते थे? वजीर अली कौन था? वजीर अली अवध के शासक आसफुद्दौला का पुत्र था। अंग्रेज ने वजीर अली को सत्ता से हटाकर उसके चाचा शहादत अली को अवध की गद्दी पर बिठाया था। वजीर अली के मन में अंग्रेजों के प्रति घृणा भरी थी। उसने कंपनी के वकील की हत्या कर दी थी, इसलिए अंग्रेज उसे पकड़ना चाहते थे। कौन था? आसफुद्दौला का पुत्र था। और अंग्रेजों ने क्या किया था? वजीर अली को अवध की गद्दी से हटाकर उसके चाचा शहादत अली को गद्दी पर बैठाया था, जिस बात से वजीर अली अंग्रेजों से बहुत ज्यादा खफा था और इसी कारण से उसने जो है अंग्रेजों से की नाक में दम कर रखा था गद्दी वापस लेने के लिए। और वजीर अली ने एक वकील की भी हत्या करी थी, इसी से अंग्रेज उससे बहुत ज्यादा खफा थे। प्रश्न संख्या दो है, अंग्रेज सैनिक वजीर अली को पकड़ने का प्रयास कब और कहां कर रहे थे? वो कब कर रहे थे और कहां कर रहे थे? सन 1799 के आसपास का समय होगा जब अंग्रेजों ने वजीर अली को शासन से हटाया था, उसे काशी भेज दिया, काशी मतलब बनारस भेज दिया था। वजीर अली अंग्रेजों से नफरत करता था, उसने कंपनी के वकील की हत्या कर दी थी और गोरखपुर के जंगलों में जा छिपा था। अंग्रेज सैनिक वहीं जंगल में खेमा डालकर वजीर अली को पकड़ने का प्रयास कर रहे थे। तो अब क्या कर रहे थे अंग्रेज वजीर अली को पकड़ने का प्रयास कब कर रहे थे? 1799 के बाद से कर रहे थे। और कहां कर रहे थे? गोरखपुर के जंगलों में खेमा डाल के उसको पकड़ने का प्रयास कर रहे थे, क्योंकि काशी भेजा था लेकिन वो वहां से फरार होकर कहां आ गया था? गोरखपुर के जंगलों में आ गया था।
प्रश्न संख्या तीन है, शाहे जमा कौन था? उसे वजीर अली ने भारत आने के लिए क्यों आमंत्रित किया? तो शाहे जमा कौन था? अफगानिस्तान का शासक था। शाहे जमा अफगानिस्तान का शक्तिशाली शासक था। उसे वजीर अली ने भारत आने के लिए इसलिए आमंत्रित किया ताकि वह भारत पर हमला कर सके। इसी समय वजीर अली भी उनका साथ पाकर अंग्रेजों पर हमला कर दे। इस तरह उसकी योजना थी कि वह शाह जमा के सहयोग से अंग्रेजों को भारत से भगा देगा और अपनी खोई सत्ता हासिल कर लेगा। तो शाह जमा कौन था? अफगानिस्तान का शक्तिशाली शासक था। उसने अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालने के लिए यहाँ पर आमंत्रित किया था उसको, किसको? वो शाह जमा को वजीर अली ने। अब जिस समय अफगानिस्तान यहाँ पर हमला करता शाह जमा, उसी समय जो है वजीर अली भी जो है यहाँ से अवध की रा-, राज सिंहासन से शहादत अली को हजा-, हटा देता और वहाँ की ग-, जो है गद्दी प्राप्त कर लेता और अफगानिस्तान की मदद करता और अंग्रेज को यहाँ से निकालकर बाहर कर देता। प्रश्न संख्या चार है, वजीर अली शहादत अली को क्यों पसंद नहीं करता था? क्या कारण था कि वो बिल्कुल पसंद नहीं करता था? शहादत अली रिश्ते में वजीर अली का चाचा था। तो ये तो हम समझाते आ रहे हैं कि आसिफुद्दौला का भाई था और वजीर अली का चाचा था। कौन? शहादत अली। उसकी नजर अवध की सत्ता पर थी, जिसे हथियाने के लिए उसने अंग्रेजों का सहारा लिया। इससे वजीर अली के मन में अंग्रेजों के प्रति घृणा भर गई। शहादत अली और अंग्रेजों के इस व्यवहार से उसे दर दर भटकना पड़ा। इसीलिए वजीर अली शहादत अली को पसंद नहीं करता था। अब क्या था, आसिफुद्दौला का कोई भी संतान नहीं थी, तो शहादत अली को ये लग रहा था कि उसकी सारी जितनी भी गद्दी है, सारा राज सिंहासन, अब कोई औलाद नहीं है तो मुझे मिलेगी। लेकिन आसफुद्दौला को फिर पुत्र हो जाता है। पुत्र कौन? वजीर अली हो जाता है। अब इस बात से जो है शहादत अली बहुत चढ़ जाता है कि भाई अब पुत्र हो गया, सारा सिंहासन मिलेगा। तो अब वजीर अली सिंहासन पर बैठ जाता है अवध के। अब शहादत अली क्या करता है, वो अंग्रेजों के साथ मिल जाता है और वजीर अली को गद्दी से हटा देता है। शहादत अली के इस कृत्य के कारण वजीर अली को दर दर अपनी राजगद्दी छोड़कर हर जगह दर दर भटकना पड़ता है, जिससे वो बहुत ही ज्यादा वजीर अली जो है अंग्रेजों और शहादत अली से बहुत ज्यादा नफरत करने लगता है। हर मुमकिन कोशिश करता है कि अंग्रेजों को भारत से बाहर कर दे और शहादत अली को किसी भी तरीके से मार दे। उसका एक यही ध्येय बनकर रह जाता है। तो यहाँ पर हमने अपने इस चैप्टर का एक क्विक चैप्टर रिवीजन कर लिया जो हमारे एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो इसी तरीके से सभी चैप्टर के आपके वन शॉट रिवीजन्स बन रहे हैं या कंप्लीट चैप्टर रिवीजन बन रहे हैं, तो ये सभी हमारे चैनल पर अवेलेबल है। तो ये अब आपको मिलेंगे कहाँ पर? ये आपको मिलेंगे हमारे चैनल Magnet Brains डॉट कॉम पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर वन शॉट रिवीजन करके कॉलम बना है, इसे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने देखेंगे कि सभी क्लासेस के वन शॉट रिवीजन यहाँ पर अवेलेबल है।
आप नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ सब देख रहे हैं। तो आप है क्लास 10th में, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने सभी सब्जेक्ट्स आ जाएंगे, जितने आपकी क्लास में है सभी सब्जेक्ट के आप देख रहे हैं, full chapter one shot revision के नाम से आ जाएंगे। तो आप जो भी चैप्टर पढ़ना चाहते हैं, जो भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही सभी चैप्टर्स के आपके सामने वन शॉट रिवीजन रेडी है, उन्हें क्लिक करिए, वीडियो देखिए और अपने रिवीजन को कंप्लीट करिए, जो आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। तो ये जो भी वन शॉट रिवीजन आप देख रहे हैं, इसका कंप्लीट एक्सप्लेनेशन एनसीईआरटी सॉल्यूशंस हम लोग पहले भी करा चुके हैं, जो हमारे चैनल पर अवेलेबल है। तो कंप्लीट रिवीजन और एनसीईआरटी सॉल्यूशंस के लिए आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। वीडियो को देखिए, उन्हें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, bye bye.